हालेलुया। यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। आइए हम परमेश्वर के आ, वचनों में जाएँ। सिखाना तो बहुत कुछ है, लेकिन समय हमारे पास डेढ़ से दो घंटा है और उसमें हम आपको जो सिखा सकते हैं सिखाएँगे। हालेलुया। जब हम परमेश्वर के वचनों को सुनते हैं तो आपको पता है हमने कैसे सुनना है। आ, मरकुस की पुस्तक बारह अध्याय का सैंतीस, मरकुस की पुस्तक बारह अध्याय का सैंतीस। कोई पढ़ सकता है अगर?
ठीक। दाऊद तो आप ही उसे प्रभु कहता है, फिर वह उसका पुत्र कहाँ से ठहरा? और भीड़ के लोग उसकी आनंद से सुनते थे।
हाँ, जब यीशु मसीह वचनों को प्रचार करते थे तो जो भीड़ थी वो कैसे सुनती थी? बोलो बड़े आनंद से। सब लोग बोलो बड़े आनंद से। तो कभी भी आप परमेश्वर के वचन को सुनते हैं तो आप बड़े आनंद से आप सुनिए। हालेलुया। कैसे सुनना है आपको प्रभु का वचन? बड़े आनंद के साथ आपको सुनना है। और कुछ बातें आपको बताऊंगा। नीति वचन चार का बीस, नीति वचन चार का बीस।
हे मेरे पुत्र, मेरे वचन ध्यान धर के सुन।
हाँ, हे मेरे पुत्र मेरे वचन ध्यान धर के सुन। एक तो कैसे सुनना है? बोलो बड़े आनंद से। और दूसरा हमने कैसे सुनना है? बोलो ध्यान। हाँ, हे मेरे पुत्र मेरे वचन ध्यान धर के सुन। तो ये दो चीज आपको याद रखना है। आज जैसे आप प्रभु के वचन को सुनेंगे आप बड़े आनंद के साथ सुनिए और ध्यान धर के सुनना है। हालेलुया। क्योंकि जब हम परमेश्वर के वचन को ध्यान धर के नहीं सुनते हैं तो हम उसे समझ नहीं पाते।
मैं हमेशा कहता हूँ, जिंदगी में अगर कुछ आपको करना है ना, तो उसके पहले आपको उसको समझना पड़ेगा। हालेलुया। और समझने के पहले आपको उसको सुनना पड़ेगा, क्योंकि जब आप गौर से सुनेंगे तो आप सही रीति से समझेंगे, और जब आप किसी बात को सही रीति से समझेंगे तभी आप उसको सही रीति से कर पाएँगे। हालेलुया। नीति वचन चार का दस।
हे मेरे पुत्र, मेरी बातें सुनकर ग्रहण कर, तब तू बहुत वर्ष तक जीवित रहेगा।
हाँ, कलीसिया के लोगों ने जल्दी मरना नहीं चाहिए, पर बहुत दुख की बात है कि बहुत सारी कलीसियाओं में लोग जल्दी मर जाते और कई लोगों को समझ में नहीं आता ये विश्वासी इतनी जल्दी कैसे मर गया। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, यहां लिखा है, हे मेरे पुत्र, मेरी बातें यानी कि मेरे वचन सुनकर ग्रहण कर, तब तू बहुत वर्ष तक जीवित रहेगा। बहुत बार हम परमेश्वर के वचन को सुनते हैं लेकिन ग्रहण नहीं करते। अगर आप परमेश्वर के वचन को ध्यान धर के सुने और उसको हृदय में ग्रहण करें तो मैं आपको बता दूं, आप ज्यादा साल जिएँगे। हेलो, मैंने कहा आप ज्यादा जिएँगे, आपकी उम्र बढ़ेगी। किसको अपनी उम्र बढ़ानी है? तो ध्यान धर के सुनो और उसको हृदय में ग्रहण कीजिएगा। हालेलुया। नीति वचन चार का चार।
और मेरा पिता मुझमें यह कहकर सिखाता था कि तेरा मन मेरे वचन पर लगा रहे, तू मेरी।
हाँ, मेरा पिता सुलेमान कह रहा है, मेरा पिता दाऊद मुझे ये कहकर सिखाता था। क्या सिखाता था? कि तेरा जो मन है वो मेरे वचन पर लगा रहे। बहुत बार जब आप यहाँ, हम यहाँ बैठे रहते हैं ना मेरे प्यारे भाई बहनों, हमारा जो मन है ना, हमारा तन तो यहाँ पे है, लेकिन हमारा जो मन है वो परमेश्वर के वचन पे लगा नहीं रहता। बहुत जरूरी है आपका मन परमेश्वर के वचन पे लगा रहे। बहुत सारे लोग आपस में खुसुर फुसुर करते रहते, फिर ऐसा करते, हाँ, उसके लिए है, उसके लिए है।
कुछ लोग लाइटिंग देखते रहते, कुछ लोग डेकोरेशन देखते रहते, उनका मन परमेश्वर के वचन पे नहीं लगा रहता। Hallelujah, hallelujah. इसीलिए आपका मन कहाँ लगा रहना चाहिए? हाँ, यहोशू तीन का नौ।
तब यहोशू ने इस्राएलियों से कहा कि पास आकर अपने परमेश्वर यहोवा के वचन सुनो।
हाँ, बहुत लोग बहुत एकदम पीछे जाके कोपरे में बैठ जाते। क्या लिखा है? यहोशू ने इजरायलियों से क्या कहा? पास आकर, करीब आकर, नजदीक आकर अपने परमेश्वर यहोवा का वचन सुनो। हालेलुया। कैसे वचन सुनना है? बोलो, करीब आकर, नजदीक आकर। बहुत सारे लोग पीछे इसलिए बैठते कि आराम से हम लुढ़क जाएँगे, पता भी नहीं चलेगा, आगे रहेंगे तो दिखेगा, और शूटिंग हो रही है, बाद में यूट्यूब पे जाएगा, मेरी बड़ी बेइज्जती होगी। इसलिए कुछ लोग पीछे की सीट ढूंढते हैं। हालेलुया। हमेशा सीखो, पास आकर, करीब आकर, नजदीक आकर परमेश्वर के वचनों को सुना करो। हालेलुया। नीति वचन तेरह का तेरह।
जो वचन को तुच्छ जानता वह नाश हो जाता है।
हाँ, बहुत सारे लोग परमेश्वर के वचन को ना ये नहीं, आदर नहीं करते और उनका जीवन अचानक से नष्ट हो जाता है। जो लोग परमेश्वर के वचन का आदर नहीं करते वे लोग अपनी जिंदगियों में बहुत कुछ खोते हैं। और वो व्यक्ति कहीं पे भी जाता है ना, उसको कभी आदर ही नहीं मिलता और उसको बहुत गुस्सा आता है हमेशा, मेरी कोई इज्जत ही नहीं करता, मेरा कोई आदर नहीं करता, मेरा कोई मान सम्मान नहीं करता, क्यों हमारे साथ ऐसे ही होता है? bible कहती जो तू बोएगा वो तू काटेगा।
हेलो, इसलिए जो लोग परमेश्वर के वचन को आदर नहीं देते उनको भी इस दुनिया में कहीं पे भी आदर नहीं मिलता, ना घर में मिलता ना बाहर मिलता है। ये गड़बड़ियाँ लोगों को समझ में नहीं आती। बहुत सारी गलतियाँ लोग कलीसियाओं में आने के बाद करते हैं। वचन के टाइम में सोना, सो जाना बहुत बुरी बात है। आपस में खुसुर फुसुर करना, आनंद से सुनना है, बस ध्यान धर के सुनना है, करीब आके सुनना है। आपका मन प्रभु के वचन पे लगा रहे। जो लोग परमेश्वर के वचन को तुच्छ जानते हैं, लिखा है वो, वो नष्ट हो जाता है। Hallelujah, hallelujah. ये मैंने आपको ये बातें इसलिए बता दी ताकि आप परमेश्वर के वचन का आदर करें, उसको आप बड़े ध्यान से सुने। bible कहती है जो व्यक्ति परमेश्वर के वचन से, उसकी व्यवस्था से मुँह मोड़ लेता है, उसकी प्रार्थना भी घृणित ठहरती है। बहुत सारे लोगों की प्रार्थना, वो प्रार्थना करते हैं लेकिन वो सुनी नहीं जाती, क्योंकि परमेश्वर उनसे नाराज है या परमेश्वर उनसे खुश नहीं है। परमेश्वर कहता है तो कितनी भी प्रार्थना कर पर मैं सुनूँगा नहीं, क्योंकि तू मेरी पुकार को सुनता नहीं है। जब मेरा वचन आता है तो तू सुनता नहीं है, तो मैं तेरे मुँह की बातों को भी मैं नहीं सुनूँगा। हालेलुया। देखो आपके बाजू वाला कोई सो रहा है क्या? रिकॉर्डिंग हो रही है, बाद में यूट्यूब पे आएगा, इसलिए आपकी इधर हर, हर एक हलचल पे नजर रहती है कैमरे की, और हम तो डालेंगे यूट्यूब पे। ओके, आनंद से सुनिए, ध्यान धर के सुनिए। यीशु मसीह की। तो जैसे आज का ये फायर ऑफ फेथ, यानी कि विश्वास की अग्नि आज आपके अंदर लगेगी। और ये जो कलीसिया है, एक ऐसी कलीसिया जो विश्वास में चलने वाली, विश्वास में जीने वाली, विश्वास में खड़ी रहने वाली। शैतान का दुश्मन आप नहीं है। मैं फिर से कहना चाहता हूँ, शैतान का दुश्मन आप नहीं है, उसको आपसे कुछ फर्क नहीं पड़ता।
उसको गुस्सा आता है आपके विश्वास पर कि क्यों यीशु मसीह पे विश्वास करते हो। हालेलुया। क्योंकि यीशु मसीह पे विश्वास करने से हमारा उद्धार होता है, हमें जीवन मिलता है। विश्वास करने से चंगाई मिलती है, विश्वास करने से छुटकारा मिलता है। हमारा विश्वास हमें बचा लेता है। इसके लिए शैतान को आपसे नहीं, आपके विश्वास से डर लगता है। और उसका एक काम रात दिन वो करता है, विश्वासियों के विश्वास के साथ वो खेलता है। और कई लोग का विश्वास मौसम के हिसाब से, शेयर बाजार के हिसाब से चढ़ता उतरता चढ़ता उतरता चढ़ता उतरता रहता है। तो आपका विश्वास ऐसा नहीं होना चाहिए, संडे के दिन ऐसा, मंडे के दिन ऐसा, फिर ट्यूसडे के दिन ऐसा, फिर वेडनेसडे के दिन और नीचे, सैटरडे आते आते पूरा कहाँ गया पता नहीं, फिर संडे के दिन फिर से विश्वास। तो बहुत सारे लोगों का विश्वास मौसम के हिसाब से, शेयर बाजार के हिसाब से ऐसा चलते रहता है। आपने रोज विश्वास में बढ़ते जाना चाहिए। बजो लोग बोलो, रोज विश्वास में बढ़ते जाना चाहिए। हालेलुया। आज मैं आपको बताऊंगा विश्वास के बारे में बहुत सारी बातें आज मैं आपको बताऊंगा। पहला मैं आपको बता दूं विश्वास क्या है। इब्रानियों ग्यारह का एक।
अब विश्वास आशा की वस्तुओं का निश्चय और अनदेखी वस्तुओं का प्रमाण है।
हाँ, विश्वास क्या है? आशा, आशा की हुई वस्तु का निश्चय।
निश्चय।
यानी कि अगर आपने किसी वस्तु का, किसी चीज की अगर आपको आशा है तो क्या वो मिलेगी? तो अगर आप कहेंगे यस, मुझे निश्चय है, मुझे खातरी है, मुझे मिलेगा। तो क्या है विश्वास? आशा की हुई वस्तु का निश्चय। अगर आपको कोई भी चीज जो आपको जिंदगी में चाहिए और आप उस वस्तु के पाने की आशा रखते हैं, तो आपको यह निश्चय होना चाहिए कि वो मुझे मिलेगा। वो है विश्वास। कई लोगों को पूछो, आप, आप उस चीज की चाहत रखते हैं ना, आपको बहुत आशा है ना, आप कहेंगे हाँ मुझे बहुत आशा है, पर आपको मिलेगा क्या? ऊपर वाले की मर्जी।
देखते हैं अभी मिला तो ठीक, नहीं तो दूसरा है मेरा मन में। तो ये विश्वास नहीं है। आप जिस चीज की भी जिंदगी में आशा रखते हैं वो आपको मिलेगा, इसका निश्चय आपको होना चाहिए। अगर आप, आपके पास निश्चय नहीं है तो आपको वो कभी नहीं मिलेगा। इसलिए निश्चित कर लो कि जिस चीज की मैंने आशा की है वो मुझे मिलेगा। कैसे मिलेगा? मेरा बाप, मेरा परमेश्वर मुझे देगा। क्योंकि जो कोई उसके ऊपर आशा रखता है उसको परमेश्वर कभी भी निराशा नहीं लाता। हालेलुया। और क्या है विश्वास? अनदेखी वस्तु का प्रमाण। मतलब आपने कोई ऐसी वस्तु जो आपने नहीं देखी पर आप उसे ऐसा देखते हैं एक प्रमाण के साथ, एक सबूत के साथ। हालेलुया। मैं आपको उदाहरण देता हूं इसके बारे में। ये जो इब्रानियों ग्यारह, ग्यारह का एक लिखा है, विश्वास आशा की हुई वस्तु का निश्चय। रोमियो चार का सत्रह अठारह।
जैसा लिखा है कि मैंने तुझे बहुत सी जातियों का पिता ठहराया है, उस परमेश्वर के सामने जिस पर उसने विश्वास किया और जो मरे हुओं को जिलाता है और जो बातें है ही नहीं उनका नाम ऐसा लेता है कि मानो वे है।
हाँ, जो बातें है ही नहीं पर वो उनका नाम ऐसे लेता है कि वो है। अब्राहम को बच्चे की आशा थी। किसकी? अब्राहम को बहुत साल से बच्चा नहीं था, तो उसे एक आशा थी बच्चे की। हालेलुया। और जब अब्राहम पचहत्तर साल का था तब परमेश्वर ने उसे वादा किया था और पच्चीस साल लगे वादा को पूरा होने के लिए। लेकिन मैं आपसे कहना क्या चाहता हूं कि जैसे अब्राहम को बच्चे की आशा थी, अब्राहम ने निश्चय कर लिया था कि मुझे परमेश्वर देगा। यहां पे हम जो सीख रहे हैं ना, आशा की हुई वस्तु का निश्चय। हालेलुया। अगर आप परमानेंट नौकरी की आशा करते हैं तो आपके अंदर वो निश्चय होना चाहिए कि मुझे परमानेंट नौकरी मिलेगी।
हालेलुया। यहां लिखा है, अब पढ़ो उसको फिर से।
जैसा लिखा है कि मैंने तुझे बहुत सी जातियों का पिता ठहराया है, उस परमेश्वर के सामने जिस पर उसने विश्वास किया और जो मरे हुओं को जिलाता है और जो बातें है ही नहीं उनका नाम ऐसा लेता है कि मानो वे है।
जो बातें है ही नहीं। हो सकता है परमानेंट नौकरी मिलने की औकात, काबिलियत आपके अंदर है ही नहीं, पर परमेश्वर आप, आपको ऐसे देखता है कि वो आपके अंदर है। आपको भी ऐसा देखना चाहिए। इसलिए अगर आप किसी भी चीज की आशा करते हैं तो निश्चय कर लो। तो अब्राहम को बच्चे की आशा थी बहुत सालों से, और अब्राहम को यह निश्चय था कि परमेश्वर मुझे बच्चा देगा। और अनदेखी वस्तु का प्रमाण क्या है? विश्वास आशा की हुई वस्तु का निश्चय और अनदेखी वस्तु का प्रमाण। जब अब्राहम इसहाक को लेके जा रहा था बलि करने के लिए, तो उसके बेटे इसहाक ने अब्राहम से कहा, पिताजी बलिदान के लिए भेड़ कहाँ है? तो उसने क्या कहा? परमेश्वर खुद उपाय करेगा। परमेश्वर। तो उसने भेड़ को देखा था? नहीं। तो कैसे बोल दिया? अनदेखी वस्तु का प्रमाण दे रहा है अपने बेटे को, परमेश्वर खुद उपाय करेगा। और जब अब्राहम अपने बेटे इसहाक को बलि करने के लिए गया तो उसे आवाज आई कि रुक जा। हालेलुया। और अब्राहम ने मुड़ के देखा तो झाड़ी में एक मेमना। तो उसने मेमने को तो नहीं देखा था, उसके लिए अनदेखा था मेमना, लेकिन अपने बेटे को प्रमाण दे रहा है परमेश्वर खुद उपाय करेगा। परमेश्वर ने कहा, अब्राहम तू प्रमाण दे रहा तेरे बेटे को, अभी तक तूने भेड़ को तो देखा ही नहीं, तेरी बात मैं पूरी करूंगा। कभी-कभी कुछ लोग विश्वास से कुछ बोलते ना तो लोग उसका मजाक उड़ाते, ये बहुत उड़ता है, बहुत फुदकता है, इसका बात में आने का नहीं। लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूं, जब आप विश्वास करते हैं, आप निश्चय करते हैं, भले वो चीज नहीं है, लेकिन परमेश्वर आपका आदर करता है और वो जो नहीं है उसको है में बदल देता है।
वहाँ भेड़ नहीं थी झाड़ी में, पर इस अब्राहम ने अपने बेटे से कहा परमेश्वर उपाय करेगा। परमेश्वर ने कहा अरे मेरे दास अब्राहम ने विश्वास किया, मुझे अभी उपाय करना पड़ेगा। परमेश्वर ने अद्भुत रीति से वहाँ पे झाड़ी में एक भेड़ ला दिया। अब आप सोचिए, हाँ, परमेश्वर कहता क्या मेरे लिए कोई चीज कठिन है? मेरे लिए कोई चीज कठिन नहीं है। असल में हम लोगों को विश्वास करने के लिए कठिन होता है। विश्वासी लोगों के जीवन में सबसे कठिन काम क्या मालूम है? विश्वास करना। प्रार्थना तो कर लेते हैं, bible भी पढ़ लेते हैं, लेकिन उनके लिए सबसे कठिन काम क्या मालूम है? विश्वास करना। इसलिए आपको विश्वास में चलने की आदत डालनी चाहिए। आपको विश्वास से बात करने की आदत डालनी चाहिए। एक बच्चा जब पैदा होता है तो पैदा होते ही वो दौड़ता नहीं है, वो पहले रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के पहला तो पेट के बल ऐसा ऐसा करके चलता है, धीरे धीरे वो घुटनों के बल चलता है, फिर थोड़ा चलेगा लड़खड़ा के गिरेगा, फिर थोड़ा चलेगा लड़खड़ा के गिरेगा। लेकिन माँ बहुत खुश होती है कि मेरा बच्चा चलना सीख रहा है, मेरा बच्चा चलना सीख रहा है। और ऐसा होता है धीरे धीरे वो बच्चा चलने में माहिर हो जाता है, दौड़ने लगता है और दौड़ में जीत भी जाता है। तो विश्वास ऐसा है कि आपको डेली उसका प्रैक्टिस करने का। जब मैं मोटर ट्रेनिंग के लिए गया, मैं गाड़ी सीखने के लिए, कुछ दिन तो मैं इतना डरा हुआ था, इतना लड़खड़ाता था गाड़ी ऐसा ऐसा करके, मुझे इतना डर लगता था कि मैं ज़िंदगी में कभी नहीं सीख पाऊँगा। और मेरे बाजू वाला बहुत जिद्दी था, वो मेरे पैर पे मारता था और बोलता था गाड़ी चला। और मैंने सोचा कि नहीं सीखूं, लेकिन मेरे बॉस ने मुझे इतना स्ट्रिक्ट कर दिया था कि तुझे गाड़ी सीखना ही पड़ेगा। तो मैंने सोचा अभी नहीं सीखूँगा, मेरा जॉब चला जाएगा। तो वो डर के मारे मैंने कैसा भी करके गाड़ी चलाना सीखा। जब सीखा तो कई बार कुछ कुछ लोगों को <laughs> ठोक भी दिया और ठोक के भाग भी गया।
क्योंकि मैं छोटा हाथी टेंपो पता है ना आपको, वो चलाता था। अभी आप मुझे ट्रक देंगे, बस देंगे तो मैं वो भी चला लेगा। क्यों डर निकल गया? एक बार आपको कोई चीज आ जाती है ना तो आपका डर निकल जाता है। चाहे वो गैस जलाना हो, चाहे वो बाटले में रेगुलेटर फिट करना हो, चाहे एक्टिवा चलाना हो, चाहे साइकिल चलाना हो, चाहे कंप्यूटर चलाना हो, जब तक कोई चीज आपको नहीं आती है आपको डर लगा ही रहेगा। एक बार अगर आपको तैरना आ गया तो आपको कभी भी पानी से डर नहीं लगता। कोई भी चीज एक बार जब आपको आ जाती है अपने आप डर निकल जाता है। और विश्वास में आपको प्रैक्टिस करना चाहिए, डेली प्रैक्टिस करना चाहिए, उसको उपयोग में लाना चाहिए, उसको कार्य में लाना चाहिए। आपको क्या लगता है आप विश्वास में कैसे बढ़ोगे? कैसे बढ़ोगे आप विश्वास में, बताओ। अभी सुनो, इब्रानियों ग्यारह का छह पढ़ो।
और विश्वास बिना उसे प्रसन्न करना अनहोना है, क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वह है और अपने खोजने वालों को प्रतिफल देता है।
हालेलुया। क्या लिखा है इब्रानियों ग्यारह का छह में? विश्वास के बिना परमेश्वर को प्रसन्न करना अनहोना है, क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है और अपने खोजने वाले यानी कि मांगने वाले को प्रतिफल देता है। आप कभी भी बिना विश्वास के जिंदगी में परमेश्वर को आप कभी खुश नहीं कर सकते। कितने लोग चाहते हैं कि परमेश्वर आपसे खुश हो जाए? तो कैसे खुश होगा? आपके अच्छा कपड़ा पहनने से, बहुत मेकअप करने से, बहुत पैसा कमाने से, हाँ, कैसे खुश होगा? आपका विश्वास परमेश्वर को प्रसन्न करता है। इसलिए शैतान को यह बात पता है कि अगर आप परमेश्वर के ऊपर विश्वास करने लगोगे, प्रभु को विश्वास दिखाने लगोगे, इनका प्रभु बहुत खुश होगा, और जब इनका प्रभु बहुत खुश होगा तो इनको भी खुश कर देगा। इसके लिए वो आपके विश्वास को हमेशा वो खत्म करने में लगा रहता है। और इस बात को बहुत सारे विश्वासी लोग नहीं समझ पा रहे। आपकी जिंदगी बीती चली जा रही है, लोग विश्वास में बढ़ने के बदले लोग विश्वास में घट रहे। हालेलुया। आपको बढ़ना है, स्वर्ग में जाके बढ़ोगे क्या? मैं आपको पूछ रहा हूं, आप स्वर्ग में जाके विश्वास में बढ़ोगे? मैं ये कहूंगा, इधर ही अगर विश्वास करोगे तो ही वहां पहुंचोगे। आप ये मत सोचो मैं उधर जाके विश्वास में बढ़ूंगा। इसलिए मैंने आपसे कहा, इधर, इधर ही अगर आप परमेश्वर विश्वास नहीं करोगे तो आप उधर कहीं नहीं पहुंचोगे, वहां पहुंचोगे ही नहीं आप। इसके लिए आप सभी को मैं कह रहा हूं कि विश्वास के बारे में सुनना चाहिए, सीखना चाहिए, पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए, विश्वास में चलना चाहिए, विश्वास में बढ़ना चाहिए। अब मैं संडे के भी दिनों में ना, मैं नहा धो के आपके पीछे पड़ जाऊंगा। अब आपको विश्वास के सागर में लेके ही जाऊंगा मैं, अब खूब डुबोऊंगा आपको, क्योंकि ये एक ऐसी चीज है ना, एक बार कोई विश्वासी विश्वास में मजबूत हो गया, विश्वास में खड़े रह गया, विश्वास में चलने लगा, उसको दुनिया की कोई ताकत नहीं हिला सकती। कोई ताकत नहीं, कोई हालात, कोई परिस्थिति आपको कभी नहीं हिला सकती। और आपको कभी भी किसी से डर भी नहीं लगेगा, किसी बात से नहीं, किसी हालात से नहीं, आपको कभी डर नहीं लगेगा। विश्वास का दुश्मन है डर। हालेलुया। जब तक आपके अंदर विश्वास है तो डर आ नहीं सकता। कई बार विश्वास की कमी के कारण डर घुसने की कोशिश करता। विश्वास की कमी हमारे अंदर डर लाती है, लेकिन विश्वास की भरपूरी डर आने ही नहीं देती। हालेलुया। और हम परमेश्वर के बच्चे हैं, हम बड़े बाप की औलाद हैं। हम लोग डर डर के, डर डर के इस दुनिया में हमारा जिंदगी नहीं जीना है। हालेलुया। बहुत सारी बातें जो आपके जीवन में, परिवार में हो सकती थी लेकिन नहीं हुई, पता है क्यों? आपको लगता है प्रभु ने नहीं दिया।
बहुत सारी बातें विश्वासी लोगों को परमेश्वर ने देना चाहता, उनकी जिंदगी में करना चाहता, लेकिन नहीं हुआ क्योंकि उन्होंने परमेश्वर के ऊपर वो विश्वास दिखाया नहीं। bible में लिखा है कि एक जगह में यीशु मसीह ने ज्यादा चमत्कार नहीं किए। क्यों? क्यों नहीं किए? क्योंकि उसने वहां के लोगों में, इसका मतलब विश्वासी लोगों, प्रभु बहुत बार आपके जीवन में बहुत कुछ नहीं दे पाता। क्यों पता है? आपके अविश्वास के कारण। हालेलुया। और आप कई बार देखते हैं जो व्यक्ति आप दो साल से आ रहे, पर कोई व्यक्ति दो महीने, दो महीना हुआ प्रार्थना में आया, पर उसने फटक से प्रभु के ऊपर विश्वास कर लिया और परमेश्वर ने वो चीज उसके जीवन में दे दी। अब आपको ऐसा गुस्सा आता है, मैं दो साल से आ रहा हूं, मेरे को नहीं मिला, ये अभी जुम्मा जुम्मा दो महीना आई, इसका हो गया, इसका चमत्कार हो गया, इसको काम भी मिल गया, इसका ये भी हो गया, वो भी हो गया। प्रभु ये तो अन्याय है, मैं दो साल से आ रही हूं, आपने मुझे वो नहीं दिया, ये दो महीने से आ रही, आपने उसको दे दिया। परमेश्वर कहता है मेरी बेटी, उसने दो महीने में वो विश्वास दिखाया जो तूने दो साल में नहीं दिखाया। हालेलुया। bible कहती है परमेश्वर पक्षपात नहीं करते, परमेश्वर कभी भेदभाव नहीं करते। इसके लिए मैं आपको विश्वास के बारे में बहुत सारी चीज आपको सिखा रहा हूं। तो विश्वास के बिना आप प्रभु को प्रसन्न नहीं कर सकते, और परमेश्वर के पास आने वाले को ये विश्वास करना चाहिए। क्या विश्वास करना चाहिए? वो है। कभी-कभी जीवन में ऐसा कुछ होता है, आपके अंदर एक शक आता है, सच में कोई है क्या ऊपर वाला, परमेश्वर है क्या, या मुझे फंसा दिया किसी ने, प्रभु है प्रभु है बोल के। शैतान बहुत कुछ मन में डालता है। कभी तूने देखी क्या परमेश्वर को? वो है तो किधर है, वो तुझे दर्शन क्यों नहीं देता, वो तुझसे बात क्यों नहीं करता? अगर वो है तो तेरे घर में ऐसा क्यों है, तेरे विवाहित जीवन में ऐसा क्यों है? ऐसे बहुत सारे शक भरे जो सवाल हैं वो डालता है, और फिर आप एकदम सोच में पड़ जाते हैं, परमेश्वर है कि नहीं है।
तो bible कहती है परमेश्वर के पास आने वाले को ये विश्वास करना चाहिए कि वो है, वो है। बाजू वाले बोलो वो है। अरे अच्छे से बोलो यार, वो है। सब लोग बोलो, सब लोग बोलो वो है। और परमेश्वर अपने मांगने वाले को प्रतिफल देता है। हालेलुया। प्रभु कभी भी धोखा नहीं देते, कभी फंसाते नहीं है। अगर कोई भी सच में उनके ऊपर विश्वास करेगा, प्रभु उसको प्रतिफल देते हैं। दुनिया गद्दारी कर सकती, लेकिन दुनिया का बनाने वाला नहीं। दुनिया आपसे झूठ बोल सकती है, झूठी दिल, दिलासा आपको दे सकती है, लेकिन परमेश्वर कभी भी किसी को धोखा नहीं देते और झूठी दिलासा नहीं देते। Hallelujah, hallelujah. अच्छा, विश्वास आता है कैसे? कई लोग कहेंगे पास्टर जी विश्वास आता कहां से? तो विश्वास बनिया की दुकान से नहीं आता, विश्वास किसी मेडिकल से नहीं आता। हालेलुया। विश्वास बाहर गांव से नहीं आता। आज हम सीखेंगे विश्वास कहां से आता है। रोमियो दस का सत्रह।
सो विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है।
हाँ, बाजू वाले बोलो हाँ। विश्वास कहां से आता है? बोलो विश्वास सुनने से। सब लोग बोलो विश्वास सुनने से, और सुनना यीशु मसीह के वचन से होता है। बहुत सारे लोग दुनिया की बातें सुनते हैं और उन्हें जल्दी से विश्वास होता है, बाढ़ आ रही है, तूफान आ रहा है, सुनामी आ रही है, दुनिया का अंत हो रहा है। जो सुनोगे उसी पे आप विश्वास करोगे। हालेलुया। आपको कहां से सुनना चाहिए? बोलो bible से। bible क्या कहती है? चिंता मत कर, अपनी चिंता उसी पे डाल दे, उसको तेरा ध्यान है। bible कहती है जब मेरे मन में बहुत सी चिंताएं होती हैं तो हे परमेश्वर तेरी दी हुई व्यवस्था से मुझे शांति मिलती है।
हालेलुया, हालेलुया। इसके लिए हमेशा वचन को आपको सुनना चाहिए। जब आप घर में bible पढ़ते हैं ना, तो आप कोशिश करें कि मुँह से बोल बोल के पढ़े, अपने ही मुँह की बोली अपने ही कानों से सुने। Hallelujah, hallelujah. और आप परमेश्वर के वचनों को ऑडियो में भी लगा के, आप काम करते करते आप ऑडियो लगा के आप प्रभु के वचनों को आप सुन सकते, क्योंकि विश्वास आता ही कहाँ से है? विश्वास सुनने से आता है। इसके लिए शैतान कभी भी आपको प्रभु का वचन सुनने नहीं देता। Hallelujah, hallelujah. इसलिए वचन को सुनेंगे तो आपके अंदर विश्वास आ जाएगा। बच्चों लोग बोलो, वचन सुनोगे विश्वास आ जाएगा। मरकुस नौ का तेईस।
यीशु ने उससे कहा, यदि तू कर सकता है, यह क्या बता, यह क्या है? विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ हो सकता है।
हाँ, सुन रहे सभी लोग? बोलो यीशु मसीह की। विश्वास करने वालों के लिए कुछ हो सकता है ऐसा नहीं है। विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ हो सकता है। सब कुछ मतलब सब कुछ, सिर्फ गलत और बुरा छोड़ के। हालेलुया। तो परमेश्वर कह रहे हैं विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ हो सकता है। इसके लिए शैतान हमेशा आपके पीछे नहीं पड़ा रहता है। उसको पता है आप उसका कुछ नहीं कर सकते, लेकिन उसको यह पता है कि आपका विश्वास उसको परेशान कर देता है, आपका विश्वास प्रभु को प्रसन्न कर देता है, आपका विश्वास आपकी जिंदगी में सब कुछ ले आएगा। वो डरता है वो, क्योंकि लिखा है विश्वास करने वालों के लिए। शैतान को पता है विश्वास करेगा इसका जिंदगी में सब कुछ हो जाएगा। तो एक काम करो, इसको विश्वास करने से रोको, इसको bible पढ़ने मत दो, इसको वचन सुनने मत दो। वचन सुनने का टाइम इसको सुला दो, वचन सुनने का टाइम उसका ध्यान इधर उधर भटका दो। Hallelujah, hallelujah. आज मैं आपको बहुत सारी चीजें आपको बताऊँगा। हालेलुया। आपका बाजू वाला जाग रहा है क्या? देखिए उसको, उसको थोड़ा हिलाइए। हाँ हिलाइए।
ओके, पढ़िए मत्ती आठ का तेरह।
और यीशु ने सूबेदार से कहा, जा, जैसा तेरा विश्वास है वैसा ही तेरे लिए हो।
हाँ, यीशु मसीह ने क्या कहा? जा, जैसा तेरा विश्वास है मुझ पर, तेरे लिए वैसा ही हो। कई बार हमें ऐसा लगता है ऐसा हो सकता है क्या? प्रभु कहते हैं हो सकता है, तेरे ऊपर है। हम कहते हैं प्रभु आप ऐसा कर सकते हो क्या मेरे लिए? प्रभु कहता है मैं कर सकता हूं, पर मैं ऐसा कर सकता हूं क्या इस बात के लिए तू विश्वास कर सकता है? Hallelujah, hallelujah. एक बार एक स्कूल में बच्चे को कुछ नहीं आता था, उसने एग्जाम में पूरा पेपर खाली छोड़ दिया, कुछ भी नहीं आ रहा उसको। और लास्ट में पेज के लास्ट में एक शायरी लिखा टीचर को कि मुझे पास करने की चाबी तेरे पास है, अगर तू मुझे पास कर दे तो क्या बात है। फिर टीचर ने जवाब लिख के उसको भेजा, पढ़ाई करने की बुद्धि तेरे पास है, अगर तू पढ़ाई कर ले तो क्या बात है। हालेलुया। बहुत बार हम सब परमेश्वर के ऊपर छोड़ देते हैं, हम खुद कुछ नहीं करना चाहते। Hallelujah, hallelujah. अभी जो भी कोई सोएगा उसको हम आगे बुलाने वाले हैं आपका नाम लेके, और आपको कहेंगे यहाँ आके बैठिए, मेरी नजरें आप पे है, फिक्र मत कीजिए, बहुत जल्द आपका नाम लेके हम कहेंगे यहाँ आके बैठ जाओ, तो आपका पोल खुल जाएगा। तो जैसा तेरा विश्वास है वैसा ही तेरे लिए हो। यूहन्ना बीस का सत्ताईस।
तब उसने थोमा से कहा, अपनी उंगली यहाँ लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ लाकर मेरे पंजर में डाल, और अविश्वासी नहीं परंतु विश्वासी हो।
हाँ, यीशु मसीह ने थोमा से कहा, थोमा बहुत शक्की आदमी था। आज भी बहुत सारे लोग विश्वासी हैं, यीशु के चेले हैं, लेकिन शक्की लोग हैं। कई लोग तो इतने शक्की हैं वो अपनी बीवी पे भी शक करते हैं। कई औरतें इतने शक्की हैं वो अपने आदमी के ऊपर भी शक करते हैं। आपका शक कभी भी किसी को सुधार नहीं सकता।
Hallelujah, hallelujah. इसलिए किसी पे शक करने का छोड़ के आप विश्वास करना सीखे। Hallelujah, hallelujah. यीशु मसीह ने उसके चेले थोमा से कहा कि अविश्वासी नहीं, विश्वासी बन। हालेलुया। अभी मेरा सवाल है, थोमा विश्वासी था कि नहीं? तो ऐसे भी विश्वासी होते हैं, विश्वासी है लेकिन अविश्वासी है। हालेलुया। बहुत सारे लोग, मैं बिलीवर हूं, मैं विश्वासी हूं, लेकिन विश्वासी को ही विश्वास नहीं होता। बहुत सारे लोगों का यह प्रॉब्लम है। अगर उनको कुछ कह दो, ब्रदर आप टेंशन मत लो, सब ठीक हो जाएगा। नहीं, कभी नहीं हुआ तो नहीं, नहीं हो जाएगा, क्या मालूम, मुझे तो ऐसा डर लग रहा है, नहीं होगा, मैं विश्वासी हूं। विश्वासी को विश्वास नहीं है। हमने एक शायरी लिखी थी, मसीह जीवन वो होता है जिसमें विश्वास होता है, बिना विश्वास के मसीह जीवन बकवास होता है। अगर आपका जीवन में विश्वास नहीं है तो आप विश्वासी नहीं हैं। थोमा यीशु के वचनों को सुनता था, यीशु के साथ-साथ घूमता था, जो चमत्कार यीशु करते थे वो थोमा सब देखा, उसके बावजूद भी उसको विश्वास नहीं। वो कहता है मैं जब तक उसके हाथों में जो खीले ठोके थे, मैं मेरी उंगली डालकर जब तक मैं नहीं देख लूंगा, मैं विश्वास नहीं करूंगा। तो बहुत सारे विश्वासी लोग ऐसे होते, वो प्रभु के सामने शर्त रख देते हैं कि प्रभु अगर ऐसा हो गया, अगर मेरा ये काम सच में हो गया तो मैं आपके ऊपर विश्वास कर लूंगा। हालेलुया। आपको कहना ये चाहिए कि प्रभु मैं आपके ऊपर विश्वास करता हूं और आप ऐसा करोगे। Hallelujah, hallelujah. पतरस ने भी यीशु की परीक्षा ले ली, अगर तू ही प्रभु है, मतलब इतने दिन से तू क्या कर रहा था? यीशु के वचन को सुन रहा है, यीशु के साथ खा रहा है, पी रहा है, उठ रहा है, बैठ रहा है, और अभी बोल रहा है अगर तू ही प्रभु है तो मुझे पानी पे चलकर आने की आज्ञा दे।
अब ये वचन पढ़ने के बाद कई लोगों के अंदर ये आदत आ जाती है, यीशु मसीह अगर आप जिंदे सच्चे परमेश्वर है, अगर आप मुझसे प्यार करते हैं, आप मुझे परमानेंट जॉब दे दो, मुझे वो लड़की मिलनी चाहिए, मुझे वो लड़का मिलना चाहिए, तो मैं समझ जाऊंगा आप मुझसे प्यार करते हो। अगर आप ऐसे अपने मां को बोलो, अगर तू मेरी मां है तो आज मुझे पुलाव बना के दे, अगर तूने पुलाव बना के दी, मुझे मोटरसाइकिल लेके दी, तो मैं मान जाऊंगा तू मेरी मां है। ऐसा थोड़ी ना होता है। हाँ, पत्नी को बोलेंगे आज हलवा पूरी बनाई तो मैं मानूंगा तू मेरी पत्नी है, नहीं तो पड़ोसन। ऐसे हम बोल सकते क्या? अरे वो है तुम्हारी पत्नी, तुमको समझना चाहिए। वो तुम्हारी मम्मी है, तुमको समझना चाहिए। यीशु मसीह जिंदा सच्चा परमेश्वर है। वो आशीष देते हैं, चंगाई देते हैं, चमत्कार करते हैं, छुटकारा देते हैं। हमें समझना चाहिए, हमें विश्वास करना चाहिए। हम कौन है परमेश्वर की परीक्षा लेने वाले? Hallelujah, hallelujah. अगर प्रभु आपको कहे तू मुझसे प्यार करता है, आप कहेंगे हाँ प्रभु, जा बारह माले पे चढ़ जा, वहां से उड़ी मार, मैं मान जाऊंगा तो मुझको प्यार करता है। आप उड़ी मारेंगे? मैं आपको पूछ रहा हूं। और हम क्या डायलॉग मारते, प्रभु आपके लिए जिएगा, आपके लिए मरेगा, पर बारह माले की बिल्डिंग से उड़ी नहीं मारेगा। बहुत सारे लोग बड़ी बड़ी बातें वड़ा पाव खाते, बोल वचन इतना बोलते हैं कि पूछो मत, करते धरते कुछ नहीं। कुछ लोग तो दूसरे को बहुत अच्छी दिलासा दिलाते हैं, लेकिन खुद ही निराशा में जिंदगी जीते रहते। हाँ, अरे ब्रदर आप डरो मत, सिस्टर आप डरो मत, प्रभु है ना। उसका प्रॉब्लम का चार आना भी उस व्यक्ति पे बीतेगा ना, पूरा हल जाता है, नींद हराम हो जाती है, सोच में डूब जाता है। प्रभु बोलता है बहुत उसको चार्जअप कर रहे थे, बहुत इनकरेज कर रहे थे, मेरे बारे में बड़ी बड़ी बातें बोल रहे थे, अब तुम्हारे साथ घटा तो तू विश्वास से हटा।
हाँ, कभी-कभी बहुत सारे लोग, सच बोल रहा हूं, दूसरे को उत्साहित करने के लिए, इनकरेज करने के लिए, दिलासा दिलाने के लिए बहुत स्मार्ट है वो लोग, लेकिन जब उन पे थोड़ा भी बीतती है ना तो रोना शुरू कर देते, हजार सवाल मन में आने लगते। कई लोग के जीवन में बहुत कुछ ऐसा होता है ना, वो विश्वास करने के बदले वो झगड़े पे उतारू हो जाते हैं। मैं आपको बताऊं, तुम्हारा विश्वास तुम्हारे लिए जो कर सकता है ना, वो तुम्हारे घर वाले भी नहीं कर सकते। मैं आपको साफ बोलता हूं, पत्नियां सुनो, तुम्हारा विश्वास जो तुम्हारे लिए कर सकता है ना, जिंदगी भर तुम्हारा पति भी नहीं कर सकता। बच्चे लोगों, जवान लोग सुनो, तुम्हारा विश्वास जो तुम्हारे लिए कर सकता है ना, तुम्हारे माँ बाप भी नहीं कर सकते। इसको आपको पहला समझना पड़ेगा। हालेलुया। तुम्हारा विश्वास तुम्हारे लिए सब कुछ कर सकता है, पर माँ बाप सब कुछ नहीं कर सकते। जितनी उनकी औकात, कैपेसिटी है, उतना ही कर सकते हैं। पति की जितनी औकात है उतना ही पत्नी के लिए कर सकता है। लेकिन तुम्हारा विश्वास तुम्हारे लिए सब कुछ। अभी हमने वचन सुना ना, विश्वास करने वालों के लिए बोलो सब कुछ, सब कुछ, सब लोग बोलो ना, बोलो सब कुछ हो सकता है। इसके लिए विश्वास करना सीखो, झगड़ा करना बंद करो। कुछ लोग तो नाराज होकर मैके भाग जाते, ये आदमी के साथ रह के क्या फायदा, इसके साथ रह के क्या मिलने वाला है, क्या मेरा भला होने वाला है। परमेश्वर पे विश्वास करो, आपको सब कुछ मिलेगा। हालेलुया। कितनी स्त्रियों ने विश्वास किया, उनका बिगड़ैला पति सुधर गया। फूटी कौड़ी नहीं देता था, अभी देने लगा। मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, तुम्हारा विश्वास तुम्हारे लिए सब कुछ कर सकता है, करवा सकता है। इसीलिए इसके उसके पीछे पड़ के झगड़ा करने से, शांति बिगाड़ने से अपने विश्वास को बाहर निकालिए और उसका भरपूर उपयोग कीजिए। हालेलुया। और हम देखेंगे तो यीशु मसीह ने थोमा से कहा, अविश्वासी नहीं परंतु विश्वासी बन। दूसरा कुरिन्थियों तेरह का पांच।
अपने आप को परखो कि विश्वास में हो कि नहीं।
हाँ, आज मैं पूरा विश्वास का खुलासा कर रहा हूं, इसके लिए ये seminar है आज विश्वास का। पहला प्रभु ने क्या कहा? अविश्वासी नहीं लेकिन विश्वासी बन, बराबर का विश्वासी बन, सही ढंग का विश्वासी बन। और दूसरा क्या लिखा है?
अपने आप को जांचो, क्या तुम अपने विषय में यह नहीं जानते कि यीशु मसीह तुम में है? नहीं तो तुम निकम्मे निकले हो।
दूसरा कुरिन्थियों तेरह का पांच।
अपने आप को परखो कि विश्वास में हो कि नहीं।
बस क्या कह रहा परमेश्वर? अपने आप को, अपने आप को परखो, अपने आप को जांचो कि तुम विश्वास में हो कि नहीं। हम लोग विश्वासी बन के बैठे। हेलो, कई लोग पर्स लेके घूमते हैं, पैसा नहीं, पर्स है, पैसा किधर है? घर पे। तो हमने एक शायरी लिखी थी, वो कमीज कैसी जिसमें खीसे ना हो, वो खीसे कैसे जिसमें पैसे ना हो। तो ऐसे भी विश्वासी लोग होते हैं। इसलिए लिखा है कि अपने आप को परखो कि तुम विश्वास में हो या नहीं। बोलने का टाइम मैं विश्वास करता हूं, मैं विश्वास करता हूं। जब कुछ जीवन में घटेगा तो बकवास करते। हेलो, तुम्हारी वजह से मेरा नुकसान हो गया, तुमने मेरा सब बिगाड़ दिया। कहां गया तुम्हारा विश्वास? हेलो, कहां गया तुम्हारा विश्वास? सच कहूं, परमेश्वर पे विश्वास करने वाले कभी किसी से झगड़ा नहीं करते, किसी चीज के लिए कभी झगड़ा नहीं करते, अपनों से नहीं, गैरों से नहीं, किसी से नहीं, क्योंकि उनको परमेश्वर पे विश्वास है कि मुझे कोई भी नहीं देगा तो मेरा बाप देगा, मेरा परमेश्वर पिता मुझे देगा, मेरा प्रभु मुझे देगा। लोग अपनों से दूसरों से झगड़ा कब करते हैं मालूम है? जब उनको एक दूसरे से आशा रहती ना, उम्मीद रहती ना, अपेक्षा रहती ना, इसके लिए लोग झगड़ा करते। जो लोग परमेश्वर के ऊपर विश्वास करते ना, वो कभी भी ना किसी बात के लिए किसी से झगड़ा नहीं करते।
हालेलुया। मेरे साथ ऐसा कई बार हुआ, हमने सोचा ये रिक्शा वाला रुकाएगा, हमने हाथ दिया, निकल गया, सुनते भी नहीं कहाँ जाना है। दूसरा आया, मैं सोचा ये तो सुनेगा, वो भी ऐसा पूछ के आधा बोला, मैं पूरा भी नहीं सुनता है, भाग गया। बहुत बुरा लगता है, लेकिन क्या करता हूं पता है, मैं बोलता है मेरे स्वर्गदूत, मेरे को अभी एक रिक्शा चाहिए, तू किधर से भी लेके आ। Hallelujah, hallelujah. तो किसके ऊपर मैं विश्वास करता हूं? परमेश्वर के ऊपर। मैं परमेश्वर से कहता हूं, मैं किसी से क्यों लड़ाई झगड़ा करूं, मेरा देने वाला तो तू है। और जब मुझे तुझ पे विश्वास है कि तू मुझे देगा, मैं क्यों किसी चीज के लिए किसी से झगड़ा करूं? ये जो लिखा है ना, अपने आप को परखो, विश्वास में हो कि नहीं। हम विश्वासी हैं, हम विश्वासी हैं। छोटी छोटी बात के लिए नहीं मिलेगा तो झगड़ा। परमेश्वर पे आप कब विश्वास करोगे? आप प्रभु से कहना चाहिए, प्रभु मैं किसी से झगड़ा नहीं करूंगा, किसी चीज के लिए मैं किसी से झगड़ा नहीं करूंगा। कोई प्रेम से शांति से दिया धन्यवाद, पर मैं झगड़ा नहीं करूंगा, क्योंकि मेरा देने वाला तू है, जो तू मुझे दे सकता है। एक अकेला परमेश्वर जो आपको दे सकता है, पूरी दुनिया मिलके आपको नहीं दे सकती। तुम्हारा पति तुमको नहीं दे सकता है, तुम्हारे माँ-बाप तुमको नहीं दे सकते। जो परमेश्वर आपको दे सकता है, जो परमेश्वर आपके लिए कर सकता है। इसीलिए विश्वास में बढ़िए। कुछ लोग सिर्फ खा खा के, खा खा के पेट बढ़ रहा है, गाल बढ़ रहा है, बाल बढ़ रहा है। विश्वास में बढ़ो, विश्वास में। आने वाला दिन इतना बुरा होगा ना, जो लोग विश्वास में मजबूत है ना, वही लोग टिकने वाले। इसके लिए ये सारा वचन आप लिख के लो। हालेलुया। आपके बाद जो लोग बोलो हालेलुया, थोड़ा हिला के बोलो उसको हालेलुया। आप पहला कुरिन्थियों 16:13,
जागते रहो, विश्वास में स्थिर रहो, पुरुषार्थ करो।
हाँ, बस बस बस। विश्वास में क्या रहो? क्या रहो? विश्वास में स्थिर रहो। क्यों स्थिर रहो? क्योंकि बहुत सारे लोग विश्वास में गिर जाते हैं। इसके लिए लिखा है कि विश्वास में स्थिर रहो। क्या रहो? स्थिर, ताकि तू ना जाए गिर। अब बहुत सारे लोग विश्वास में रहते हैं लेकिन स्थिर नहीं रहते। जो चमत्कार यीशु मसीह के नाम में होता है, अगर ऐसे ही और कहीं होने लगे, वो लोग वहाँ जाके विश्वास करने लगते, उनका विश्वास फटक से ट्रांसफर होता है। हाँ, हालेलुया। आपका विश्वास परमेश्वर के वचन में स्थिर होना चाहिए। आपका विश्वास परमेश्वर पे स्थिर होना चाहिए। कैसी भी हालात, परिस्थिति, सताव और कोई भी बुरी घटना घटे, पर आप अपने विश्वास में स्थिर रहे। जब मेरा सगा भाई मरा, मैं, मेरा विश्वास स्थिर रहा परमेश्वर पे। जब मेरी साढ़े तीन महीने की बच्ची मरी, परमेश्वर पे मेरा विश्वास स्थिर रहा। जब मेरी माँ मरी, मेरा विश्वास परमेश्वर पे स्थिर रहा। जब मेरे घर के लोगों ने मुझे डेढ़ साल मारा, कहा प्रार्थना में नहीं जाना है, घर से निकाल दिया, मेरा पैंट शर्ट निकाल के अंडरवेल के ऊपर मेरे को बाहर डाल दिया, पर मेरा विश्वास कैसा था? बोलो स्थिर था। इसीलिए आज मैं स्थिर हूँ। आपका विश्वास स्थिर होना चाहिए, स्थिर, कि कोई कितना भी भड़काए, कोई कितना भी नकारात्मक बातें बोले, कोई भी आपको धोखा दे, साथ ना दे, आपके खिलाफ हो जाए, आपकी बुराई करने लगे, आपसे चिढ़ने लगे, आपका साथ ना दे, तो भी आप विश्वास में स्थिर रहते हैं। हालेलुया। कितनी बार आपने देखा भयंकर तूफान, भयंकर आंधी आती है, बहुत सारे पेड़ गिर जाते, पर कई ऐसे पेड़ स्थिर रहते हैं। हिले, बहुत हिले, बहुत हिले, बहुत हिले, बहुत हिले, लेकिन नहीं गिरे। और आपने ऐसा भी देखा कई पेड़ पूरा जड़ के साथ उखड़ गया। और क्या बोलते लोग, ये स्थिर नहीं रह सका, ये पेड़ छोटा सा दुबला पतला लेकिन नहीं गिरा, स्थिर रह गया।
तो आपको विश्वास में स्थिर रहना चाहिए। आप कितने साल से प्रभु में हैं वो मायने नहीं रखता, आप विश्वास में कितने स्थिर हैं। कई लोगों का उनका बच्चा मर गया, वो विश्वास से, विश्वास में गिर गए। किसी की बीवी मरी, विश्वास में गिर गए। किसके माँ बाप मरे, लोग विश्वास में गिर गए। किसी का परमानेंट जॉब अचानक से छूट गया, लोग विश्वास में गिर गए। किसी के पति ने उन्हें धोखा दिया, वे लोग विश्वास में गिर गए। कभी भी आपने विश्वास में नहीं गिरना चाहिए। प्रभु ने आपको धोखा दिया नहीं, प्रभु ने आप, आपका विरोध किया, प्रभु ने आपकी निंदा की, प्रभु ने आपको फंसाया, प्रभु आपका पैसा खाया। आपका विश्वास किधर था? परमेश्वर पे। उसने आपके साथ क्या बुरा किया? आप अपने विश्वास में स्थिर रहो ना। मैं एक बात बोलना चाहता हूं सभी पत्नी लोगों से, अगर आपके पूरे एरिया में किसका भी आदमी सही नहीं है, पर तुम्हारा आदमी अगर तुम्हारे साथ सही है, आप क्या करेंगे? पूरी एरिया में किसका भी आदमी सही नहीं है, सब आदमी, सब, आ, आ, आदमी लोग गड़बड़ है, और उस कारण से उन औरतों ने, सब औरतों ने अपने म-, मर्द को छोड़ दिया। एक आप अकेला, आपका घर है, और आप क्या, आपको पता है पूरे एरिया में जितनी भी औरतें सबने अपने पति को छोड़ दिया, क्योंकि उनके सबके पति आड़े टेढ़े। अभी आप क्या करोगे? आपके पति को आप छोड़ दोगे? अगर आपका पति आपके साथ सही है तो? मैं आपको पूछ रहा हूं, हाँ? तो जब तक परमेश्वर आपके साथ सही है, दुनिया आपके साथ गलत हो जाए, आपने परमेश्वर से हटना नहीं चाहिए, आपने परमेश्वर को नहीं छोड़ना चाहिए, आपका विश्वास परमेश्वर से नहीं हटना चाहिए। उसने आपका क्या बिगाड़ा, उसने आपका क्या बुरा किया? वो तो आपसे प्यार करता है। bible कहती है मैं तुझसे सदा प्रेम रखता आया हूं, इसीलिए मैंने मेरी करुणा तुझ पर बना के रखी है। हम प्रभु के ऊपर गुस्सा होते हैं, हम प्रभु से नाराज हो जाते हैं। प्रभु कहता है मेरी बेटी, मैंने क्या बिगाड़ा तेरा? हालेलुया। अरे अगर एक बच्चा मर गया, विश्वास में स्थिर रहो, परमेश्वर एक पे एक फ्री आपको दो देगा, जुड़वा पैदा कर देगा। वो परमेश्वर ताकत रखता है, उसने तो पूरी दुनिया में सब बच्चे दिए।
हेलो, हमारी भी साढ़े तीन महीने की एक बच्ची मर गई, लेकिन परमेश्वर ने हमको दो प्यारे खूबसूरत बच्चे दिए ना। अब हम ये, ये सोच के कि हमारे साढ़े तीन महीने की बच्ची मर गई, प्रभु आपने उसे बचाया नहीं, अभी हम आपको नहीं मानेंगे, अभी हम विश्वास नहीं करेंगे, अभी हम प्रार्थना में नहीं आएँगे, अभी हम bible उठा के किसी और को दे देंगे, मेरा दिल टूट गया। परमेश्वर आपने ले लिया अय्यूब के जैसे, उसने दिया उसने लिया, मैं कौन हूं उसको बोलने वाला। हाँ, अय्यूब ने कोई शिकायत की? bible में, bible में, bible में लिखा है कि अय्यूब ने इतना सब कुछ होने पर भी अपने मुंह से कुछ भी पाप नहीं किया। इसका नतीजा क्या हुआ? परमेश्वर ने उसे सब दुगना दिया। दस बच्चे मर गए थे, पूरा का पूरा दस वापस दिया। अब पहले से अच्छे खूबसूरत बुद्धिमान। अब आप सोचिए, परमेश्वर ने, शैतान ने अय्यूब का सब ले लिया, उसकी पत्नी को नहीं ले पाया, क्योंकि परमेश्वर ने उसको परमिशन नहीं दिया पत्नी को लेने का। पता है क्यों? क्योंकि वापस दस चाहिए ना। परमेश्वर बहुत होशियार है। तो जब आपके जीवन में कोई नुकसान होता है, घाटा होता है, बड़ी विपत्ति आती है, सबसे पहला आप अपना मुंह बंद रखो, कुछ भी अनाप शनाप बोलने का मत शुरू करो, प्रभु के हाथ में छोड़ दो। धन्यवाद प्रभु, तूने दिया तूने लिया, मैं कुड़कुड़ नहीं करूंगा, मैं शिकायत नहीं करूंगा, मैं नाराज नहीं होऊंगा, मैं मेरे विश्वास में स्थिर रहूंगा, क्योंकि तू मुझे फिर से दुगना दे सकता है। मेरा एक परमानेंट जॉब गया, तू मुझे दूसरा दे सकता है। यहां पच्चीस थी, वहां पचास तू देगा। मैं विश्वास में स्थिर रहूंगा, मैं नहीं गिरूंगा, क्योंकि मैं मेरे परमेश्वर को। हालेलुया। बहुत जल्द मैं आपको सिखाऊंगा परमेश्वर पिता को जानना। हमने teaching रेडी कर ली है, आपको सिखाएंगे परमेश्वर पिता को जानना। एक बार जब आप वो सुनेंगे ना, आपकी पूरी स्टाइल ही चेंज हो जाएगी। और मैं ये विश्वास करता हूं आप जिंदगी भर प्रभु से कभी शिकायत ही नहीं करोगे, कभी कुड़कुड़ नहीं करोगे, कभी प्रभु पे नाराज ही नहीं होगे। हालेलुया। तो लिखा है पहला कुरिन्थियों सोलह का तेरह कि विश्वास में स्थिर रहो। अभी और आगे जाएंगे थोड़ा सा। पहला पतरस पहला पतरस, मैंने वो आयत लिखना भूल गया, उसमें लिखा है अपने विश्वास में दृढ़ रहो। हालेलुया। कुलुस्सियों दो का सात पढ़ो।
और उसी में जड़ पकड़ते और बढ़ते जाओ, और जैसे तुम सिखाए गए वैसे ही विश्वास में दृढ़ होते जाओ।
हाँ देखो, अभी ये विश्वास की पूरी पिक्चर मैं आपको बता रहा हूं। नंबर एक, अविश्वासी नहीं विश्वासी बन। दूसरा, अपने आप को परखो विश्वास में हो कि नहीं। तीसरा, हमने क्या सीखा? विश्वास में स्थिर रहो। अभी हम क्या सीख रहे? विश्वास में दृढ़ रहो। दृढ़, दृढ़ मतलब मालूम है मजबूत। जैसे कभी मैं स्थिर हूं, क्या हूं? मैं स्थिर हूं, फलाना व्यक्ति आया मुझे धक्का मारा, मैं गिर गया। तो आप विश्वास में स्थिर हैं लेकिन आप गिर सकते हैं। तो क्या करना पड़ेगा अभी? एकदम एकदम दृढ़ होना पड़ेगा आपको, एकदम मजबूत होना पड़ेगा कि कोई भी कितना भी धक्का मारे, कोई कितना भी मुझे भड़काए, सवाल पूछे, मैं इतना मजबूत हूं कि मैं अब गिर ही नहीं सकता। कई दीवार बनने के बाद गिर जाती है, पता है क्यों? क्योंकि वो दृढ़ नहीं है, मजबूत नहीं है। दीवार तो खड़ी हो गई लेकिन कुछ दिन के बाद गिर गई, क्योंकि मजबूत नहीं है। इसीलिए आपको विश्वास में मजबूत होना चाहिए। हालेलुया। बाजू वाले को बोलो हिला के, विश्वास में हिलाओ उसको, हिलाओ बाजू वाले को, विश्वास में मजबूत बनो। हालेलुया। थोड़ा चहल पहल करते रहने का, ताकि आप ना सोए दूसरा भी ना सोए। ओके, अभी आगे देखेंगे प्रेरितों चौदह का बाईस,
चेलों के मन को स्थिर करते रहो और उपदेश देते थे कि हमें बड़े क्लेश उठाकर परमेश्वर के राज में प्रवेश करना होगा।
फिर से पढ़ो।
और चेलों के मन को स्थिर करते रहे और यह उपदेश देते थे कि हमें बड़े क्लेश उठाकर परमेश्वर के राज में प्रवेश करना होगा।
और आगे,
और उन्होंने हर एक कलीसिया में उनके लिए प्राचीन ठहराए और उपवास सहित प्रार्थना करके उन्हें प्रभु के हाथ सौंपा जिस पर उन्होंने विश्वास किया था।
आ, शायद हमारे लिखने में कुछ मिस्टेक हुई रहेगी। आ, ये वचन जो है, जो मैं अभी बोलने जा रहा हूँ, ये है कि विश्वास में बने रहो। जैसे प्रभु, प्रभु में बने रहना, तो विश्वास में आता है आगे की सीढ़ी कि बने रहे, मतलब हम रोज हमारे विश्वास में जीवन भर बने रहे। तो कैसे बने रहे? Hallelujah, hallelujah. तो आपको हमेशा परमेश्वर के ऊपर विश्वास करना चाहिए, विश्वास के वचनों को सुनना चाहिए, सीखना चाहिए, पढ़ना चाहिए, बोलना चाहिए। और ऐसे करने के द्वारा आप हमेशा विश्वास में बने रहोगे। क्या होता है, जो लोग रोज गाड़ी चलाते हैं ना, वो लोग क्या हो, क्या हो गया उनको, क्या बोल सकते हैं हम लोग, हाँ वो तो ड्राइवरिंग में बना हुआ है, क्योंकि वो रोज चलाता है। Hallelujah, hallelujah. तो विश्वास में बने रहने के लिए रोज विश्वास में चलना चाहिए, रोज विश्वास की बातें बोलनी चाहिए। हालेलुया। अब और आगे जाएँगे, पहला तीमुथि छह का बारह।
विश्वास की अच्छी कुश्ती लड़।
हाँ, बाजू वाले बोले विश्वास की अच्छी कुश्ती लड़। अभी कुश्ती में क्या होता है पता है? दो जन लड़ते, कितने जन? दो जन। और कुश्ती में क्या होता है, कभी ये वाला व्यक्ति उसको, इधर वाला व्यक्ति उसको, फिर ऐसा, फिर वैसा, फिर ऐसा, फिर वैसा, लास्ट में कोई तो एक जीत जाता है। हालेलुया। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, अभी ये दो जन कौन है? एक आप हैं विश्वासी और दूसरा शैतान। वो क्या करता है पता है? आपके साथ लड़ता है। आपके साथ लड़ता है मतलब आपके विश्वास के साथ लड़ता है। शैतान को भी ये विश्वास है कि मैं तुम लोगों को हरा दूँगा। शैतान को ये विश्वास रहता है कि वो आपको हरा देगा। किसमें? विश्वास में। और आपका विश्वास में अगर आप दृढ़ है, बने हैं, मजबूत है, तो आपको, आपको जीतना चाहिए विश्वास में। तो रोज शैतान आपके विश्वास के साथ क्या करता है पता है? बोलो कुश्ती, सब लोग बोलो, जिसको आ रही सुस्ती वो लोग भी बोलो कुश्ती।
हाँ, विश्वास में कुश्ती लड़ा जाता है। और ये कुश्ती कभी होती है? बोलो, रोज होती है। हाँ, आप साल में एक बार कुछ देखते हैं ओलंपिक का या और कुछ। विश्वास की कुश्ती रोज लड़ी जाती है, रोज। कुछ कुछ विश्वासी लोगों को देखो, अचानक से ऐसा कोई हफ्ते में कोई दिन ऐसा एकदम बहुत देर, praise the Lord brother, praise the Lord sister, और सब कैसा है? थोड़ा प्रॉब्लम चल, अरे सिस्टर डरो मत, अपना प्रभु महान है, हाँ सब ठीक हो जाएगा सिस्टर, डरने का नहीं। देखो वचन में क्या लिखा है। आज क्या किया वो सिस्टर विश्वास में है। दूसरा दिन <laughs> दूसरा क्या हो गया सिस्टर? सिस्टर क्या बोलूं, जो नहीं होने का था वही हो गया। अभी समझ में आया आपको? विश्वास की कुश्ती रोज होती है, इसलिए सप्ताह में एक दिन फुदकने का नहीं, रोज फुदकने का। एक दिन आते क्या आप? सप्ताह में एक दिन आते क्या? बोलो ना, रोज ना आते। एक दिन खाते क्या? बोलो रोज खाते। इसलिए रोज विश्वास में बने रहना है। शैतान हमेशा ये इंतजार करता है कि कौन से दिन तुम विश्वास में कमजोर हो जाओ और उस दिन वो तुमको गिरा दे, पटकनी दे दे। एक बार एक धोबी के दो कुत्ते थे, सफेद और काले, और वो धोबी अपने कुत्तों को दूसरे के कुत्तों से लड़ाता था और बोलता था, आज ये, ये कुत्ता जीतेगा। आ, सॉरी, वो धोबी के जो दो कुत्ते थे ना, वो अपने ही दोनों कुत्ते को बाजार में लड़ाता था। हालेलुया। और धोबी बोलता था ये कुत्ता सफेद वाला आज जीतेगा। सब लोग बोलते आपको कैसे मालूम? मुझे मालूम है आज सफेद वाला जीतेगा, काला वाला हारेगा। और आखिर में धोबी जीत जाता था, सफेद कुत्ता जीत जाता था। फिर दूसरे दिन धोबी बोलता था आज काला कुत्ता जीतेगा, सफेद कुत्ता हारेगा। लोग बोलते थे नहीं रे, अभी कल तो सफेद जीता, आज कैसे काला जीतेगा? बोलता आज काला जीतेगा, सफेद हारेगा।
सब लोग शर्त लगाते थे, सट्टा लगाते थे, धोबी जीत जाता था, काला कुत्ता जीत गया। ऐसा करके धोबी ने बहुत पैसा बटोरा। एक दिन किसी ने पूछा, ये आपको कैसे मालूम पड़ता है कि आज काला कुत्ता जीतेगा, आज सफेद कुत्ता जीतेगा, फिर काला कुत्ता जीतेगा, फिर सफेद कुत्ता, आपको कैसे मालूम पड़ता है? बोलता है ये दोनों कुत्ते मेरे हैं और ये मेरे हाथ में रहता है किसको जिताना किसको हराना। तो बोलता है आप उनको बोलते हो क्या हारने के लिए? बोलता है नहीं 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 नहीं, मैं जिस दिन सफेद कुत्ते को जिताना रहेगा उसको मैं खूब खाना खिलाता हूं और काले वाले को भूखा रखता हूं, तो उस दिन सफेद कुत्ता जीत जाता है। जिस दिन मुझे काले वाले कुत्ते को जिताना रहेगा उसको मैं खूब खिलाता हूं, सफेद वाले को भूखा रखता हूं। समझ में आया? बाजू वाले बोलो दोनों कुत्ते मेरे हैं। आपके पास दो कुत्ते हैं। मैंने कहा आपके पास दो कुत्ते हैं, एक विश्वास का कुत्ता और एक डर का कुत्ता। कितने कुत्ते आपके पास? दो। एक विश्वास का कुत्ता और एक डर का कुत्ता। डर का कुत्ता बोलेगा तो काला कुत्ता और विश्वास का कुत्ता बोलेगा तो सफेद कुत्ता। अभी ये आप ही के हाथ में। अगर आप विश्वास, आपके विश्वास को वचन खिलाओगे, वचन सुनोगे, तो आपका विश्वास हमेशा जीतेगा, रोज जीतेगा। और अगर आप डर को जीवन में आने दोगे, डर का साथ दोगे, तो हमेशा डर ही जीतेगा। अब ये आपके ऊपर है, आप डर का साथ दे या विश्वास का साथ दे। Hallelujah, hallelujah. इसके लिए रोज विश्वासी लोगों की विश्वास की कुश्ती होती है। कई लोग तो क्रिसमस के दिन बहुत विश्वास में आ जाते हैं क्योंकि त्योहार है। क्या है? कुछ लोग त्योहार के दिन बहुत प्यार मोहब्बत से रहते हैं सबके साथ। Praise the Lord brother, praise the Lord sister. अरे क्या सिस्टर नाराज हो गए, छोड़ो ना, आज क्रिसमस है, त्योहार है। त्योहार के दिन अच्छा व्यवहार और सोमवार से शनिवार तक बुरा व्यवहार, दूसरे के साथ भी, अपने घर वाले के साथ भी। तो कई लोग का ऐसा रहता है, साल भर सबके साथ बुरा व्यवहार, त्योहार के दिन अच्छा व्यवहार। बाजू वाले बोले त्योहार के दिन अच्छा व्यवहार। ये कौन सा व्यवहार है?
आपने देखा होगा ना, त्योहार के दिन कुछ कुछ लोग जान देना ब्रदर, छोड़ो ना, आज त्योहार है। अगर आपको रखना है ना अच्छा व्यवहार तो रोज रखो। विश्वास में चलना है, जीना है तो रोज विश्वास करो। सिर्फ संडे के दिन विश्वास मत करो, त्योहार के दिन विश्वास मत करो, रोज विश्वास करो। रोज आपकी जिंदगी है विश्वास। वो एक ऐसी गोली है, उसके बिना आप नहीं जी सकते, इसलिए उसको रोज लेना चाहिए। मैंने मेरे डायरी में कम से कम अभी तक 99 वचनों को मैंने लिख के रखा है सिर्फ विश्वास के बारे में। मैं क्यों लिख के रखता हूं? जब भी मेरा विश्वास हिले या विश्वास मेरा कमजोर हो तो क्या करने का? बोलो विश्वास की गोली खाने का। हाँ, तो मैं डायरी खोलता हूं और विश्वास के बारे में पढ़ता हूं। विश्वास सुनने से, सुनना मसीह के वचन से होता है। विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ हो सकता है। जैसा तेरा विश्वास है तेरे लिए वैसा ही हो। तो विश्वास की गोली, डायबिटीज के मरीज लोग क्या खाते हैं? डायबिटीज की गोली। जिनको ब्लड प्रेशर होता है कौन सी गोली खाते हैं? अच्छा, साल में एक बार खाते क्या? महीने में एक बार? बोलो ना, रोज खाते। सब लोग बोलो जरा, डरो मत, तुमको कुछ नहीं होगा। रोज खाते हैं ना। इसीलिए कभी भी याद रखो, जब भी तुम्हारा विश्वास हिलता है, आपको ऐसा अनकंफर्टेबल लगता है ना, तुरंत आपका डायरी खोलो और सब विश्वास के बारे में पढ़ना शुरू करो और बोल बोल के विश्वास में स्थिर रहो, विश्वास की कुश्ती लड़, अपने विश्वास में दृढ़ बनो, अपने आप को परखो, विश्वास में हो कि नहीं, खुद ही खुद को सुनाओ। हालेलुया। कई लोग अकेले में कभी-कभी खुद ही बड़बड़ करते रहे, खुद किसे बात कर रहे हैं, खुद से बात करो। हालेलुया। तो ये विश्वास का वचन जो है ये गोली है, परमेश्वर का गोली है, पावरफुल गोली है। इस ये अंदर जैसी जाएगा डर निकल जाता है। विश्वास की जो कम, कमी रहती, कमजोरी रहती, वो भी निकल जाती है। कुछ लोग के शरीर में विटामिन की कमी रहेगी ना, तो क्या करते हैं, डॉक्टर को बोलते हैं डॉक्टर विटामिन की गोली दो, ताकि शरीर में जो विटामिन की कमी है वो दूर हो जाए, बरोबर। हालेलुया। तो आप विश्वास में कैसे बढ़ सकते, कहां से बढ़ सकते? ये परमेश्वर का जो वचन है ना, उसको रोज आप विश्वास के बारे में आप रोज कम से कम दो तीन वचन तो आपने रोज पढ़ना चाहिए, बोलना चाहिए। वही रिपीट रिपीट करके भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। जब भी आप bible पढ़ते कहीं पे भी विश्वास के बारे में मिला तुरंत अपनी डायरी में लिख दो। फिर पढ़ते पढ़ते और कहीं विश्वास के बारे में मिला उसको सब जमा करने का। ये हार, गले का हार कैसे बनता है? वो एक एक मोतियों को मोतियों के साथ जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के बड़ा खूबसूरत हार बनता है। हाँ, हम लोग जोड़ते नहीं ना, एक मोती वहां पड़ी, एक मोती वहां पड़ी, उसको जोड़ो। मैंने देखो वही किया, पूरी विश्वास की पिक्चर आपको बता रहा हूं कि विश्वास के बारे में प्रभु क्या-क्या बोलता है। सिर्फ विश्वास करो प्रभु नहीं बोलता है, परखो विश्वास में हो कि नहीं, विश्वास में दृढ़ बनो, स्थिर रहो, बने रहो। फिर कुश्ती, अब सब कुछ तो ठीक है, अभी कुश्ती पे आ जाते हैं ना आखिर में, लास्ट में, मतलब हमारे विश्वास के साथ लड़ाई होती है, हमें ढकेला जाता है, धक्कम धक्की होती है हमारी और शैतान की। उसको पता है ये विश्वासी लोग अगर विश्वास में जीत गए ना तो मेरी खटिया खड़ी कर देंगे। Hallelujah, hallelujah. दूसरा तीमथी चार का सात, जल्दी।
मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका हूँ कि मैंने अपनी दौड़ पूरी कर ली है, मैंने विश्वास की रखवाली की है।
हाँ, मैंने अच्छी कुश्ती लड़ी है, मैंने मेरी दौड़ को पूरी की है और मैंने विश्वास की, हाँ, तो विश्वास की कुश्ती जरा अच्छे से लड़ो।
रखवाली।
बाजू वाले बोलो, विश्वास की कुश्ती जरा अच्छे से लड़ो। हालेलुया। तो अब लिखा है दूसरा तीमथी चार का सात में, मैंने विश्वास की रखवाली की। रखवाली मतलब वॉचमैनी की। देखो ये प्रभु का वचन बोल रहा है। आज मैं आपको सब एक साथ में सिखा रहा हूं। आपने हमेशा अपने विश्वास की रखवाली करनी चाहिए, वॉचमैनी करनी चाहिए। ये बात में बहुत सारे विश्वासी लोग चूक जाते हैं। वो कभी भी अपने विश्वास की रखवाली नहीं करते। वो अपने गाड़ी की रखवाली करेंगे, घर के सामान की रखवाली करेंगे, खेती बाड़ी की रखवाली करेंगे, लेकिन अपने विश्वास की रखवाली नहीं करते।
और आपके विश्वास की रखवाली आपको करना चाहिए। मतलब रोज है ना, रोज चेक करो, रोज अपने विश्वास की ऐसा रखवाली करो। मेरा विश्वास घटना नहीं चाहिए, मेरा विश्वास गिरना नहीं चाहिए, मेरा विश्वास पीछे नहीं जाना चाहिए, किसी ने मेरे विश्वास को चुराना नहीं है। आप अपने विश्वास की क्या करो, रोज क्या करो, रखवाली। लोग अपने घर में गैलरी में पौधा लगाते तो रोज उसकी रखवाली करते, उसको पानी डालो, टाइम टाइम पे खाद डालो, उसमें कोई कीड़ा तो नहीं लगा, रखवाली करते हैं। और जो नहीं करते एक हफ्ते में सूख जाता है पेड़। लेकिन जो रखवाली करते हैं उनका सालों साल सालों साल वो पौधा बना रहता है, क्योंकि वे लोग उस पर ध्यान देते हैं, उसकी रखवाली करते हैं। आप आपके विश्वास की रखवाली करते हैं क्या? अपने विश्वास पे ध्यान देते हैं कि आपका विश्वास जंग खा रहा है, आपका विश्वास दुबला हो रहा है, आपका विश्वास बीमार हो गया है, आपका विश्वास फिसल गया है, आपका विश्वास निकलने वाला ही है। कई बार पता है घरों में अचानक से कोई चीज गिरने वाली रहती है और किसी का ध्यान चले जाता है, फटाक से आके बोलते हैं, अरे अभी मालूम है गिरने वाला था, वो मैंने ध्यान दिया ना, बच गया। ऐसा हमेशा आपने अपना विश्वास का देखरेख करना चाहिए, रखवाली करना चाहिए। विश्वास को तेल मालिश, तेल मालिश करो, उसको मजबूत करो, उसको स्ट्रांग करो। वही तो आपके जीवन में सबसे मूलभूत चीज है। लिखा है नमक का स्वाद अगर बिगड़ जाए तो फिर उसको कैसा नमकीन करेंगे। विश्वास ही तो तुमको विश्वासी बनाता है। अगर तुम्हारे अंदर से विश्वास ही निकल जाएगा तो आप विश्वासी है ही नहीं। विश्वास से एक इंसान विश्वासी बनता है। तो अगर एक विश्वासी के अंदर से विश्वास निकल जाए तो वो विश्वासी किसी काम का नहीं, वो फेंक दिया जाएगा। हाँ, नमक को लोग कैसे पहचानते? उसके नमकीन पना से। अगर नमक का स्वाद निकल जाए तो नमक कोई नहीं, किसी, किसी को नहीं चाहिए, वो फेंक दिया जाएगा। हालेलुया, हालेलुया। याकूब एक का तीन, जल्दी पढ़िए।
तो इसको पूरे आनंद की बात समझो, यह जानकर कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है।
हाँ, विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है। इसका मतलब क्या मालूम है? आपका विश्वास परखा जाता है। हेलो, सोना ताया जाता है ना, उसको परखते हैं असली नकली, और उसका असली नकली आग में पता चलता है। तो आपका विश्वास परखा जाता है, परखा, इसको भी आपको सीखना चाहिए। सिर्फ विश्वास करने से काम नहीं चलेगा। परमेश्वर आपके विश्वास को क्या करेगा? बोलो, परखेगा। हाँ, हल्का है कि मजबूत है, असली है कि नकली है। तो जैसे सोना आग में परखा जाता है, ताया जाता है, वैसा ही विश्वास दुख की भट्टी में ताया जाता है। जब आप अलग-अलग प्रकार के दुख से, तकलीफ से जब आप गुजरते हैं, तो परमेश्वर क्या करता है पता है? बोलता है, बेटे मैं तेरे विश्वास को क्या कर रहा हूं, उसको पक्का कर रहा हूं। और हम क्या गुस्सा हो रहे, प्रभु मेरे साथ ऐसा क्यों, मैंने आपका क्या बिगाड़ा, मैंने क्या पाप किया प्रभु? परमेश्वर बताए कुछ नहीं, चुप बैठ, ज्यादा मत बोल, मैं तेरे विश्वास को थोड़ा मजबूत कर रहा हूं, पक्का कर रहा हूं। कच्चे बर्तन में आप खाना पका सकते हैं क्या? मिट्टी का ही सही, पर उसको भी आग में पकाने के बाद वो बर्तन आपके काम आता है ना। मैं पूछ रहा हूं आपको, हाँ, कच्चा आलू खाएँगे? खाओ ना, कच्चा कांदा खा लो, भाजी मत बनाओ उसका। हमको समझना है, जब किसी चीज को पकाया जाता है तो बहुत मजा आता है। परमेश्वर हमारे विश्वास को पक्का करता है, मजबूत करता है। हालेलुया। इसके लिए आपको समझना चाहिए कि आपका विश्वास परखा जाएगा। कितना भी प्रभु पे आप विश्वास कर लो, लेकिन आपका विश्वास परखा जाएगा। मजबूत है कि हल्का, असली है कि नकली, लास्ट तक रहेगा कि कुछ दिन तक रहेगा। परमेश्वर आपके विश्वास को परखता है। और तब बहुत दर्द होता है, याद रखना। जब विश्वास परखा जाता है ना, बहुत तकलीफ होती है। फिर बहुत सारे लोग बहुत बड़ा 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 करते रहते।
हालेलुया। यीशु मसीह की। जब आप इधर बैठते हैं ना, आपका सिर वो पीछे वाला जो है ना, उसको आप टच मत करो, वो उसकी वजह से नींद आती है। आप ऐसा बैठ के सुनो, बच्चे के समान प्रभु के पास। हालेलुया। लिखा है यहोवा के करीब आकर वचन सुनो, आराम से ऐसा करके नहीं, क्योंकि जब ऐसा करते हैं ना तो आपको नींद आ जाती है। इसलिए आप ऐसा करके सुनो। हालेलुया। सभी लोग आपका सिर उस पे से हटा लो और आप ऐसा हो जाओ बच्चे के जैसा। यहां सुनने सीखने आए, सुख भोगने नहीं आए। इतना खर्चा करके मीटिंग रखते हैं, ये सुख भोगने के लिए नहीं, सुनने के लिए, सीखने के लिए। हालेलुया। याकूब दो का बीस।
पर हे निकम्मे मनुष्य, क्या तू यह भी नहीं जानता कि कर्म बिना विश्वास व्यर्थ है?
हाँ, याकूब दो का बीस में लिखा है, कर्म बिना विश्वास व्यर्थ है, बेकार है, फालतू है। अगर आप विश्वास को उपयोग में नहीं लाते, विश्वास को कार्य में नहीं लाते, प्रभु जी कहते हैं वो व्यर्थ है, बेकार है, फालतू है, वो विश्वास किसी काम का नहीं। हालेलुया। याकूब दो का सत्रह पढ़ो।
वैसे ही विश्वास भी यदि कर्म सहित न हो तो अपने स्वभाव में मरा हुआ है।
हाँ, अभी पहला हमने क्या सीखा? अगर विश्वास को कर्म में नहीं लाते, कार्य में नहीं लाते, तो विश्वास क्या है? बोलो व्यर्थ है, बेकार है। दूसरा क्या हमने सीख रहे हैं अभी कि अगर विश्वास को कार्य में नहीं लाते तो विश्वास हमारा मरा हुआ है। कैसा है? हाँ, ये आपको सीखना चाहिए कि जब आप विश्वास को कार्य में नहीं लाते तो आपका विश्वास एक मरा हुआ मुर्दे के जैसा है। वो इंसान तो है लेकिन एक मरा हुआ इंसान है जो कुछ भी नहीं कर सकता। बहुत सारे लोग के अंदर विश्वास है लेकिन उनका विश्वास एक मरा हुआ विश्वास है, क्योंकि वे लोग कभी भी अपने विश्वास को कार्य में नहीं लाते, उसका उपयोग नहीं करते। हालेलुया। रोमियो चौदह का तेईस।
परंतु जो संदेह करके खाता है वह दंड के योग्य ठहर चुका, क्योंकि वह निश्चय धारणा से नहीं खाता, और जो कुछ विश्वास से नहीं वह पाप है।
जो कुछ विश्वास से नहीं वो, तो आप अगर कुछ भी करते हैं प्रभु के लिए तो आपको कैसे करना चाहिए? विश्वास से। आपको पता है परमेश्वर ने कैन, कैन और हाबिल जो दो भाई थे, परमेश्वर ने कैन जब परमेश्वर की वेदी पर गया और उसने भेंट चढ़ाया तो लिखा है कि परमेश्वर ने कैन को और उसकी भेंट को टुकरा दिया। क्यों पता है? क्योंकि कैन जब परमेश्वर के पास गया तो विश्वास से नहीं गया। जब उसने अपनी भेंट परमेश्वर को चढ़ाई तो उसने विश्वास से नहीं चढ़ाई, इसीलिए परमेश्वर ने उसकी भेंट को ठुकराई। तो जो कुछ विश्वास से नहीं होता वो पाप है। क्या है? क्या है? हाँ, स्तुति आराधना करना भी पाप है। अब आप बोलेंगे पास्टर ऐसा कैसा? अगर आप विश्वास से स्तुति आराधना नहीं करते तो वो स्तुति आराधना आपके लिए पाप है। अगर आप प्रार्थना करते हैं विश्वास से नहीं करते तो आपकी प्रार्थना पाप है। अगर आप प्रभु को भेंट अर्पण देते हैं और आप विश्वास से नहीं देते कि मैं जो दे रहा हूं मेरा परमेश्वर इसका कई गुना मुझे देगा, तो वह आपका भेंट पाप बन जाता है। इसीलिए आप प्रभु के लिए कुछ भी करें तो विश्वास से करें, प्रार्थना करें तो विश्वास से करें, आराधना करे तो विश्वास से करे, परमेश्वर को भेंट अर्पण चढ़ाए तो विश्वास से चढ़ाए। Hallelujah, hallelujah. किसी का भलाई मदद भी आप करते हैं, एक विश्वास से करो कि प्रभु मुझे देगा। यूँ ही करना है बोल के आप कुछ भी मत करो, विश्वास से करो। Hallelujah, hallelujah. अभी पढ़ो इब्रानियों दस का अड़तीस।
और मेरा धर्मी जन विश्वास से जीवित रहेगा, और यदि वह पीछे हट जाए तो मेरा मन उससे प्रसन्न न होगा।
बस, मेरा धर्मी जन कैसा जिंदा रहेगा? विश्वास से जीवित रहेगा। हालेलुया। धर्मी जन कैसा जिन, आप, आप लोग धर्मी जन हैं, आप कैसा जिंदा रहेंगे? बोलो विश्वास से। आपके पास जीने का और कोई सहारा नहीं है। एक तो संसार का भोजन खाएँगे तो शरीर में जिएँगे, लेकिन परमेश्वर के वचनों को खाएँगे तो आप विश्वास में जिएँगे। तो हम लोग कैसे जीते हैं? बोलो विश्वास से। कई बार दो दो तीन तीन दिन खाना नहीं मिलता, तो हम कैसे जीते हैं? बोलो विश्वास से। प्रभु है, प्रभु संभालेगा, ये दिन, ये, ये विपत्ति टल जाएगी।
अच्छे दिन प्रभु लाएगा। तो हम कैसे जीते हैं? विश्वास से। पति बिगड़ा है, नहीं छोड़ूँगी, साथ में रहूँगी, प्रभु सुधारेगा। कैसे वो जी रहा है, कैसे जी रही वो? विश्वास से। हालेलुया। बच्चे बिगड़े हैं फिर भी पाल रहे, विश्वास से। आज नहीं तो कल प्रभु इनको बुद्धि देगा। कैसे जी रहे वो बच्चों के मामले में? विश्वास से। Hallelujah, hallelujah. फिर पढ़ो लूका 22 का 32।
परंतु मैंने तेरे लिए विनती की कि तेरा विश्वास जाता न रहे।
बस यीशु ने क्या कहा? मैंने तेरे लिए विनती की, प्रार्थना की कि तेरा विश्वास जाता ना रहे। इसका मतलब विश्वास जाता है। विश्वास, विश्वास बोलो जाता है। कैसे जाता है? बोलो धीरे धीरे। बोलो ना सब लोग। हाँ, जो फ्रिज में बर्फ होती ना, उसको अगर बाहर रखोगे तो तुरंत गल जाती ना। नहीं, कैसे गलती है? बोलो धीरे धीरे। कैसे बर्फ पिघलती है? बोलो ना सब लोग, धीरे धीरे। तो यीशु ने कहा कि मैंने तेरे लिए विनती की, प्रार्थना की कि तेरा विश्वास जाता ना रहे। यानी कि सुनो, विश्वास जाता है। बाजू लोग बोलो, विश्वास जाता है, धीरे धीरे जाता है, लेकिन वो जाता है। इसके लिए पकड़ के रखो। हालेलुया। आपके विश्वास को बना के रखो, पकड़ के रखो, उसको जाने मत दो, वो जाता है। किसी ने कहा पैसे को पंख होता है, उड़ जाता है, पकड़ के रखो। विश्वास को पैर होता है <laughs> तभी तो वो चले जाता है। तो ये चीज आज मैं आपको सिखा रहा हूं। विश्वास जाता है, यस, विश्वास जाता है, धीरे धीरे जाता है। कई लोग जब नए नए प्रभु में आए थे ना, बहुत विश्वास था, बहुत उड़ी मारते, बहुत फुदकते थे, अपना प्रभु महान है ब्रदर सिस्टर डरने का नहीं, अपना प्रभु महान है। अभी ब्रदर भी डर रहा है, सिस्टर भी डर रही है। हाँ, किधर गया विश्वास? जाता रहा। जब जा रहा था तभी इसको पकड़ लेने का था, चल। हालेलुया। यानी कि विश्वास आता है तो विश्वास जाता भी है। इसलिए आने दो लेकिन जाने मत दो, क्योंकि विश्वास जाएगा आपका जान लेके जाएगा, क्योंकि हम लोग विश्वास से जीते हैं। हालेलुया। इसलिए कभी भी आपके विश्वास को जाने मत दो। रोज एक नजर घुमाते रहो, है कि नहीं? हाँ है।
हाँ, एक दिन भी नहीं दिखा ना, पूरा छान मारो आपका जीवन में। ए विश्वास कहाँ गया तू, कहाँ है तू? हाँ हाँ, ये सच है। इसलिए प्रार्थना करना बहुत जरूरी है। अगर आप नहीं चाहते कि आपका विश्वास चला जाए तो आपको प्रार्थना करना और वचन पढ़ना बहुत जरूरी है। इसके लिए शैतान बहुत सारे विश्वासी लोगों को देखो प्रार्थना करने को नहीं देता है, बाल पढ़ने को नहीं देता है, लेकिन दो-दो घंटा मोबाइल घुमाते रहेंगे, पूरी दुनिया देख लेंगे, लेकिन एक चैप्टर नहीं देख पाते हैं। इतने लोग चैप्टर हैं, उनसे प्रार्थना नहीं होती, लेकिन आठ घंटा खर्राटा मारेंगे, यहां से गांव तक फोन घुमाएँगे, दो-दो घंटा बात करेंगे, लेकिन परमेश्वर जिसने मुँह दिया उसी से बात करने के लिए नहीं होता। इसलिए बहुत सारे विश्वासी लोग का विश्वास क्यों जाता मालूम है? क्योंकि वे लोग प्रार्थना नहीं करते, वे लोग वचन नहीं पढ़ते। आपकी प्रार्थना और आपका वचन पढ़ना आपके विश्वास को बाँध के रखता, बाँध के, पकड़ के नहीं, बाँध के रखता है रस्सी से, जाने नहीं देता। जाने न दूँ तुझको मैं। हाँ, सच है। आपकी प्रार्थना और आपका वचन पढ़ना तुम्हारे विश्वास को अंदर बाँध के रखता है। इसके लिए रोज प्रार्थना करो, रोज बाल पढ़ो और खूब प्रार्थना करो, खूब बाल पढ़ो, कभी भी आपका विश्वास नहीं जाएगा। हालेलुया। अगर आप किसी चीज को लगातार गर्म करेंगे तो वो ठंडा ही नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप गैस कंटिन्यू चालू रखा है। इसलिए bible में लिखा है, निरंतर प्रार्थना करते रहो, रात दिन मेरी व्यवस्था पे ध्यान मनन करते रहो। इसका मतलब आप हमेशा गर्म रहे, आपका विश्वास गर्म रहे, ठंडा होने ही नहीं दे आपके विश्वास को। हालेलुया। बहुत सारे जो विश्वासी लोग गलत शिक्षाओं में बहक गए ना, उसका कारण क्या था? वे लोग प्रार्थना नहीं करते थे, bible नहीं पढ़ते थे, उनका विश्वास कमजोर हो गया था। और अचानक से उन्हें कोई मिलता है, कुछ गलत शिक्षा दे देता है, फटाक से वो लोग विश्वास कर लेते हैं और उनका विश्वास प्रभु से चला गया। Hallelujah, hallelujah. मत्ती इक्कीस का बाईस, सॉरी रोमियो दस का ग्यारह पढ़ो।
क्योंकि पवित्र शास्त्र यह कहता है कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा वह लज्जित न होगा।
हाँ, जो भी कोई व्यक्ति परमेश्वर के ऊपर विश्वास करेगा वो कभी भी उसके जीवन में वो लज्जित नहीं होगा। मैं प्रभु को हमेशा बोलता हूं, प्रभु आपने कहा कि अगर कोई आपके ऊपर विश्वास करेगा तो वो लज्जित नहीं होगा, आप उसको लज्जित नहीं करेंगे। प्रभु आपके वचन के मुताबिक मैं आपके ऊपर इस बात के लिए विश्वास करता हूं और मुझे पता है मैं लज्जित नहीं होऊंगा। ये परमेश्वर का वादा है। अगर आप प्रभु के ऊपर विश्वास करेंगे, सच में लिख के लो, आप कभी लज्जित नहीं होंगे। हम लोग जो बहुत बार हमारे जीवन में लज्जित क्यों होते हैं पता है? दिमाग चलाते, अपनी जान पहचान का उपयोग करते, अपने ज्ञान का उपयोग करते, ताकत का उपयोग करते, होशियारी मारते, इसलिए हम लज्जित होते हैं। अगर आप प्रभु के ऊपर विश्वास करें ना, आप कभी लज्जित नहीं होंगे। कोई दुनिया की ताकत आपको लज्जित कर ही नहीं सकती, तुम्हारे अपने भी तुमको लज्जित नहीं कर सकते। Hallelujah, hallelujah. मैं जब से प्रभु में आया तब से लेकर अभी तक मैं विश्वास में बढ़ता ही रहा, विश्वास प्रभु के ऊपर करता ही रहा, और परमेश्वर ने मुझे कहां से कहां लेके आया। आपका विश्वास आपको ऐसी ऐसी जगह लेके जा सकता है जहां कभी आप अपने पैसे के दम पे भी नहीं जा सकते। मैं आपको सच कह रहा हूं। हाँ, मेरे विश्वास ने मुझे बड़े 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 होटलों में जहां मैं कभी सोच नहीं सकता, प्रभु ले गया। हालेलुया। मैं आपको क्यों ये कह रहा हूं, तुम्हारा विश्वास तुमको जहां पहुंचा सकता है वहां तुमको तुम्हारे अपने भी नहीं पहुंचा सकते। तुम्हारा विश्वास जो तुमको दिला सकता है वो दुनिया का कोई व्यक्ति तुम्हें कभी दे ही नहीं सकता। इसलिए जो लोग विश्वास में मजबूत है ना, वो लोग कभी भी ना झगड़ा नहीं करते, छीनम छानी नहीं करते, मारपीट नहीं करते, लूटपाट नहीं करते, क्योंकि उन्हें परमेश्वर के ऊपर विश्वास है। अब्राहम को परमेश्वर पर विश्वास था। परमेश्वर ने अब्राहम को बंजर जमीन में उसको अमीर बना दिया। Hallelujah, hallelujah. अब्राहम ने कहा, कोई क्यों कहने पाए कि अब्राहम किसी और के कारण धनी हुआ, होने दो कि लोग ये कहे कि अब्राहम उसके परमेश्वर के कारण धनी हुआ।
होने दो, आपकी गवाही होने दो कि परमेश्वर ने तुम्हें आशीष दी, परमेश्वर ने बढ़ाया, परमेश्वर ने तुम्हें उठाया। कुछ नहीं था, सब कुछ खुदा ने दिया तुम्हारे विश्वास के कारण। कब तक लड़ोगे, कितना लड़ोगे, कब तक छीनम छानी, कब तक मारपीट करोगे? तुम अगर परमेश्वर के ऊपर विश्वास करोगे ना, मैं आपको सच बोल रहा हूं, आप एक झरना बन जाओगे, झरना। तुम्हें किसी से लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, उल्टा तुम देते बैठोगे, ले भाई ले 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 ले। इसलिए जो लोग विश्वास में ना सही नहीं है ना, हमेशा बटोरने का काम करते हैं। जिनको विश्वास है ना परमेश्वर पे, वे लोग हमेशा एक गिवर होते, एक देने वाले होते। कैसे पता चलता है कि आप विश्वासी, आप, आप विश्वास में हो? विश्वास लेने को नहीं, देने को लगाता है। अब्राहम घर से निकला था, सब, सब प्रॉपर्टी सब छोड़ छाड़ के, और परमेश्वर ने उसको इतना बड़ा बना दिया। उसके पास 318 सिर्फ सैनिक लोग थे। सोचो सैनिक लोग का खर्चा कितना होता है। 318 सैनिक सिर्फ अब्राहम के पास। उसकी एक आवाज पे जो बोलो वो करके आते थे। Hallelujah, hallelujah. उसके पास न जाने कितने सारे भेड़ बकरे ऊंट गधे सब कितने सारे अब्राहम के पास थे। जब स्वर्गदूत लोग आए थे तो उसके पास इतने इतने जानवर थे, वो उनके बीच में से उसको दौड़ दौड़ के पूरा ऐसा दौड़ना पड़ा और सबसे कोमल बछड़ा उसको लाना पड़ा। इतने जानवर उसके पास, सिर्फ एक व्यक्ति का परमेश्वर पर विश्वास। हालेलुया। दूसरा कुरिन्थियों 5 का 7, जल्दी।
क्योंकि हम रूप को देखकर नहीं पर विश्वास से चलते हैं।
हाँ, अभी सुनो, हम रूप को देखकर नहीं, हम रूप शकल को देखकर नहीं, पर विश्वास से चलते हैं। अभी खुलासा करता हूं। कुछ लोग ना, अभी बारिश का मौसम है ना, तो कुछ लोग जब घर से निकलते हैं तो कहते हैं अरे छाता ले लो बारिश आएगी। तो कुछ लोग क्या करते हैं, पहला मौसम देख लेंगे, अरे चलो बारिश नहीं आएगी, चलो बारिश नहीं आएगी, नहीं कभी आ गई तो अरे नहीं आएगी। क्या किया? पहला रूप देख लिया। क्या देख लिया? कि धूप। क्या रूप देख लिया? अरे धूप है, हाँ, बादल नहीं है, काला काला नहीं है, तो वो रूप देख लिया, बारिश नहीं आएगी। अभी बहुत कॉन्फिडेंस के साथ, अरे चलो ना ब्रदर, चलो बारिश नहीं आएगी, मैं बोल रही ना बारिश नहीं आएगी। तू बोल रही है, तू बोल रहा है, कैसे बोल रहा है? तूने खिड़की में से रूप देख लिया कि बारिश नहीं आने वाली है, वो देख के तुम बोल रहे ना। विश्वास है तो जब बहुत बरस रहा है तब दम दिखाओ, बोलो अब भी रुक जाएगा। क्या विश्वास कब दिखाया जाता है पता है? बारिश हो रही है तब दिखाओ, अभी रुक जाएगी यीशु मसीह के नाम में। वो है विश्वास। रूप देखकर बोलना वो है बकवास। बहुत सारे विश्वासी लोग हैं ना, ऐसा पहले ऐसा उनको समझ आता है कि हाँ अभी, अभी ये ऐसा सब पूरा टटोल लेते और फिर बोलते कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। कैसे बोल रहा है तू? रूप देख लिया। क्या रूप देख लिया? बादल नहीं है, धूप को देख लिया, अब बोल रहा है बारिश नहीं होगी। मैं ऐसा नहीं करता, मेरी वाइफ को पता है। मैं उसको बोलता चलो जाएँगे, और इतनी जोर की बारिश, ऐसा एक बार नहीं कई बार हमारी जिंदगी में हुआ है। मैं बोला चलो रुक जाएगी, उसको पूछना, बारिश रुक गई। दुकान में गए, फिर बरसने लगा, अरे बारिश फिर आई, मतलब अभी रुक जाएगी, बारिश रुक गई। घर आए, तरता तरता गिरने लगा। हम रूप को देख के विश्वास नहीं करते। हेलो, हाँ, हमारा विश्वास प्रभु पे है। किस पर? कि मेरे विश्वास, अगर मैं विश्वास करूँगा प्रभु मुझे लज्जित नहीं करेगा। हाँ, परमेश्वर विश्वास करने वालों के साथ धोखा नहीं करता। लेकिन कई बार ऐसा होगा, आप बड़ा विश्वास करेंगे, अभी बारिश रुक जाएगी और थोड़ी थोड़ी आ रही थी, बहुत ज़्यादा बरसने लगेगी और आपका विश्वास हिल जाता है। बोलते अरे यार उस दिन तो रुक गया था, अभी नहीं रुका। मैं इसके ऊपर ज़्यादा टाइम नहीं है इसके लिए मैं आपको बताऊंगा इस ये जो होता है ना, ये, ये क्यों होता है, ये क्या है, मैं इसकी गहराई आपको फिर कभी बताऊंगा संडे को।
कि ऐसे में आप क्या करते हैं पता है, आप डर जाते और विश्वास में चलने से आप पीछे हट जाते हैं। लेकिन असल में आपको करना क्या चाहिए वो मैं आपको बताऊंगा। कभी भी गाड़ी चलाते समय अगर लड़खड़ाए तो गाड़ी चलाना छोड़ना नहीं चाहिए। खाना बनाते समय कभी भी अगर कुकर फट गया, ढक्कन उड़ गया, तो खाना पकाने का बंद नहीं करने का। हेलो, हाँ, जब विश्वास की कुश्ती होती है, विश्वास में चलते हैं, विश्वास में बढ़ते हैं, विश्वास को कार्य में लाते हैं, तो ये सब आपके साथ होगा। विश्वास करने के बावजूद भी, विश्वास से बोलने के बावजूद भी, और उल्टा हो जाएगा। अब क्या हो रहा है? आपका विश्वास परखा जा रहा है। क्या हो रहा है? विश्वास। इससे क्या होगा? धीरज उत्पन्न होगा। कई लोग के जीवन में धीरज की बहुत कमी है। हाँ, जरा भी सब्र नहीं है। <laughs> जिनको होता नहीं सब्र, वो लोग जल्दी पहुंच जाते कब्र। Hallelujah, hallelujah. एक और वचन देखेंगे जल्दी से, रोमियो चार का उन्नीस
और वह जो एक सौ वर्ष का था, अपने मरे हुए शरीर और सारा के गर्भ की मरी हुई की दशा जानकर भी विश्वास में निर्बल न हुआ
और आगे,
और न अविश्वासी होकर परमेश्वर की प्रतिज्ञा पर संदेह किया, पर विश्वास में दृढ़ होकर परमेश्वर की महिमा की।
हाँ, अभी रोमियो चार का अठारह पढ़ो
और उसने निराशा में भी आशा रखकर विश्वास किया, इसलिए कि उस वचन के
बस। अब अब्राहम के बारे में मैं आपको दो बात बताना चाहता हूं कि अब्राहम के बारे में लिखा है रोमियो चार का अठारह में कि उसने, यानी कि अब्राहम ने निराशा में भी आशा रखकर विश्वास किया। मैं एक सवाल कर रहा हूं, क्या अब्राहम निराश हुआ? यस, अब्राहम निराश हुआ। बहुत साल बीत गए, उसको बच्चे नहीं हुए। अब्राहम निराश हुआ, लेकिन जब अब्राहम निराश हुआ तो उसने क्या, क्या ऐसा खास काम किया पता है? जब अब्राहम निराश हुआ तो लिखा है अब्राहम ने निराशा में भी आशा रखकर विश्वास किया। बहुत बार आपके साथ बहुत बार बहुत कुछ ऐसा होता है ना, मैं आपको बोल रहा हूं, आप निराश हो जाते हैं। उस निराशा में भी आपने एक आशा रखनी है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और आपने विश्वास को बनाए रखना है। हालेलुया। जब आप निराशा में आशा रखते हैं ना, सच में वही असली, असली आशा है।
बहुत सारे विश्वासी लोग के जीवन में जब वो निराश होते हैं ना, उनके विश्वास का आता पता ही नहीं चलता है। और वो एक अच्छा समय रहता है कि निराशा में भी आशा रखकर कि सब ठीक हो जाएगा। हाँ, रिपोर्ट आपकी चेंज हो जाएगी। अभी जो खबर बताई है डॉक्टर ने, उससे आपको निराशा आई है ना, आशा रखो, आशा रखो और परमेश्वर पर विश्वास करो, रिपोर्ट बदल जाएगी। हालेलुया। तो अब्राहम ने निराशा में भी आशा रखकर परमेश्वर की महिमा की। और एक आखिरी वचन रोमियो चार का उन्नीस में कि अब्राहम अप, अपने मरे हुए से शरीर और सारा की गर्भ की मरी हुई दशा को जानकर भी विश्वास में निर्बल ना हुआ, ना अविश्वासी होकर परमेश्वर के प्रतिज्ञा पर संदेह किया, पर विश्वास में दृढ़ होकर परमेश्वर की महिमा की। सुनो सुनो, मैं खत्म कर रहा हूं। अब्राहम ये जानकर भी कि बहुत साल से हमें बच्चा नहीं है और मेरी जो पत्नी है, जो सारा है, उसके गर्भ की दशा पूरी मर गई है। Hallelujah, hallelujah. अभी नब्बे साल अगर किसी को बच्चा ना हो तो इंसान क्या होगा? निराश हो जाएगा, उसकी आशा भाषा सब बदल जाएगी। लेकिन क्या लिखा है कि ये जानकर भी अब्राहम का जो शरीर इतना बूढ़ा हो गया था कि उसको बच्चे नहीं हो सकते थे, सारा को बच्चे नहीं हो सकते थे, ये, ये खबर सुन के जान के भी उसने परमेश्वर के ऊपर विश्वास किया और परमेश्वर की महिमा की, और परमेश्वर ने उसका आदर किया, उसको बच्चे दिए। कभी भी रिपोर्ट देख के तुम्हारा विश्वास हिलना नहीं चाहिए। कोई है जो डॉक्टर से भी बड़ा है, डॉक्टर जो बोलते हैं सुनने का, जो बताते हैं बताने दो। आखिर में आपकी जिंदगी तो परमेश्वर के हाथ में है, आपका सब कुछ परमेश्वर के हाथ में है। हालेलुया। इसलिए मैं कभी भी कोई भी रिपोर्ट देख के मैं कभी भी ये नि-, निराश नहीं होता हूं। मैं परमेश्वर के ऊपर विश्वास करता हूं, मैं आशा रखता हूं, मैं परमेश्वर की महिमा करता हूं और परमेश्वर मेरा आदर करता है। मेरे विश्वास को देख के वो सारी बातें पलट देता है। हालेलुया। इसलिए कभी भी कोई भी रिपोर्ट तुम्हारा आए, ब्लड का रिपोर्ट और कोई रिपोर्ट आए, वो सब देख के, पढ़ के, सुन के आपका बीपी हाई मत करो, रोते मत बैठो। सब आपके हाथ में, आप सब कुछ पलट सकते। बाजू बोलो, सब आपके हाथ में, आप सब पलट सकते। बोलो ना सब जल्दी से, सब कुछ आपके हाथ में है, आप सब पलट सकते।
लेकिन प्रॉब्लम तब होता है जब हम ही पलट जाते हैं। हालेलुया। सो आइए प्रार्थना करें। बोलना तो बहुत कुछ था लेकिन समय नहीं है, हम फिर कभी आपको धन्यवाद देते हैं परमेश्वर। प्रभु यीशु मसीह, जो भी विश्वास के वचनों को आज आपके लोगों में, आपकी प्रजा में बोया गया है, उनके दिलों में ये सारे वचन उनके हृदय में हम सील कर देते हैं। कोई भी दुष्ट, दुष्ट आत्मा इन वचनों को चुरा ना सके परमेश्वर। और जो बोया गया है सच में वो हर एक वचन इनके दिलों में, इनके जीवन में वो फलित हो, वो आशीषित हो, यीशु मसीह के नाम में, आमीन।